जय हिंद, वंदे मातरम। बहुत बहुत स्वागत है आपका Parcham Classes पर। तो आज हम डिस्कस करने जा रहे हैं Monthly Current Affairs Feb 2024। तीन टॉपिक्स आपके बचे हुए थे अभी, तो उन तीन टॉपिक्स को हम कवर करेंगे, जिसमें indices, index, sports and international news को हम डिस्कस करेंगे। बहुत इंपॉर्टेंट है for all the competitive exam. आगे बढ़ते हैं सेशन में। Uh, मैं संदीप बंसल आपका स्वागत करता हूं। I will be taking your classes, monthly current affair का कंपाइलेशन क्लासेस और बर्निंग इश्यूज पर मैं आपकी क्लासेस Parcham Classes पर लेने वाला हूं। uh, इसके अलावा जो PDF है Monthly Current Affairs की जो है वो आपको मिल जाएगी वेबसाइट पे, Parcham Classes की वेबसाइट पे। इसके अलावा सवाल current affair objective monthly e book है, जिसमें आप 150 प्लस क्वेश्चंस हैं जो Current Affairs हम डिस्कस कर रहे हैं उन्हीं के बेसिस पे आप क्वेश्चंस वहां पर ट्राई कर सकते हैं और अपनी रिवीजन बेहतर कर सकते हैं। इसके अलावा जो पीडीएफ्स हैं, Daily Current Affair की पीडीएफ्स हैं, वीकली, मंथली, सिक्स मंथली और एनुअल PDF जो हैं वो आपको वेबसाइट पर मिल जाएंगी। इसकी सब्सक्रिप्शन है, वन टाइम है, लाइफ टाइम के लिए है। So all the PDFs you will get. इसके अलावा कोई भी अगर आपको डाउट है सब्सक्रिप्शन को लेकर तो इस नंबर पर आप कॉल कर सकते हैं, व्हाट्सएप कर सकते हैं Parcham Classes के लिए subscription. So please go and just check out this particular app. चलिए तो सेशन की शुरुआत करते हैं इंडेक्स एंड रिपोर्ट्स की। तो सबसे पहले आता है, पहली न्यूज आती है कि अंबानी, मुकेश अंबानी जो है दुनिया में नंबर दो ब्रांड गार्जियनशिप इंडेक्स 2024। देखिए ब्रांड गार्जियनशिप इंडेक्स 2024 ये कहता है सीईओज, चीफ एग्जीक्यूटिव ऑफिसर्स की रैंकिंग करता है। तो दुनिया भर में इनका सेकंड रैंक आया है। फर्स्ट रैंक जो है यहां पर चाइना के व्यक्ति हैं जिनका नाम है हुआंग तैंग मा ऑफ चाइना बेस्ड टेंसेंट, ठीक है। तो ये व्यक्ति का नाम है और ये कंपनी चाइना बेस्ड टेंसेंट, तो इनको मिला है फर्स्ट रैंक और मुकेश अंबानी जी को मिला है यहां पर सेकंड रैंक। इसमें जो जियो है वो सबसे अच्छा ब्रांड माना गया है, स्ट्रॉन्गेस्ट ब्रांड फ्रॉम इंडिया जो है कहा गया है। फर्स्ट रैंक अगर हम देखें Mukesh Ambani, diversified conglomerates, diversified conglomerates में इनको फर्स्ट रैंक दिया गया है। इसका मतलब क्या है? इसका मतलब यह है कि अलग-अलग सेक्टर्स में ये काम करते हैं, ठीक है। डाइवर्सिफाइड पोर्टफोलियो है, डाइवर्सिफाइड कॉन्ग्लोमरेट है, अलग-अलग क्षेत्रों में जो है अलग-अलग सेक्टर्स में काम कर रहे हैं। इसमें जो है उनका रैंक वन है। नेक्स्ट आपका न्यूज आता है, इंडिया का रैंक वन है। हाँ जी, इंडिया में नंबर वन बिजनेस स्कूल किसको कहा गया है? इंडियन स्कूल ऑफ बिजनेस को। और दुनिया भर में जो है रैंक है थर्टी फर्स्ट ग्लोबली।
इंडियन स्कूल ऑफ बिजनेस, अब मेरे को कमेंट सेक्शन बॉक्स में आप बताएंगे कि इंडियन स्कूल ऑफ बिजनेस कहां है भारत में, लोकेशन कहां कहां पर है इसकी। जनरली जब हम एमबीए की बात करते हैं तो हमारे दिमाग में आईआईएम्स आता है, कैट का एग्जामिनेशन आता है, but Indian School of Business is a very renowned institution. और यहां पर जो है ये रैंकिंग दी है फाइनेंशियल टाइम्स ने, Financial Times global MBA ranking 2024। और यहां पर अगर आप देखेंगे ओवरऑल एशिया में इंडियन स्कूल ऑफ बिजनेस का पांचवा रैंक आया है, पिछले साल छठा था, और इंडिया में फर्स्ट है, ओवरऑल थर्टी फर्स्ट है। इसमें फर्स्ट रैंक जो मिला है very famous Wharton business school जो कि यूनिवर्सिटी ऑफ पेंसिल्वेनिया से है, और सेकंड रैंक जो मिला है वो इनसीड बिजनेस स्कूल को मिला है, और थर्ड रैंक जो मिला है वो आपका मिला है कोलंबिया बिजनेस स्कूल। ठीक है, तो ये आपके फर्स्ट, सेकंड और थर्ड रैंक है। हमारे लिए जो इंपॉर्टेंट है एग्जाम के लिए वो है इंडियन स्कूल ऑफ बिजनेस। ठीक है, चलो नेक्स्ट चलते हैं। ये बहुत ही इंटरेस्टिंग न्यूज है। जापान की इकोनॉमी जो है वो लुढ़क कर तीसरे नंबर से चौथे नंबर पर आ गई है। जापान की इकोनॉमी में आपको रिसेशन देखने को मिल रहा है। ये रिसेशन क्या होता है? देखिए, रिसेशन होता है जब किसी भी इकोनॉमी का दो क्वार्टर तक नेगेटिव ग्रोथ रेट रहता है। क्वार्टर क्या होता है? देखिए, क्वार्टर इज वन फोर्थ, तो पूरे एक साल का वन फोर्थ कितना हुआ? तीन महीने। तो तीन तीन महीने दो क्वार्टर्स के लिए लगातार जब जीडीपी ग्रोथ रेट नेगेटिव रहती है तो यह कहा जाता है कि वो इकोनॉमी रिसेशन में चली गई है। तो ये ऐसा ही हुआ है जापान में। इसके अलावा भी कई सारे रीजन हैं कि जापान की जो ग्रोथ रेट है वो नेगेटिव जा रही है। एक उसमें बहुत बड़ा रीजन है जापान की जनसंख्या जो कि कम होती जा रही है लगातार। दुनिया में अगर आप ओल्ड एज पॉपुलेशन की बात करेंगे तो सबसे ज्यादा percentage wise old age population आपको जापान में मिलती है। ये वहां के एक बहुत बड़ा कंसर्न है। वहां की प्रोडक्टिव वर्कफोर्स कम होती जा रही है। इसको लेकर वहां की सरकार बहुत सारे इंसेंटिव्स दे रही है कि आप यूथ को, यंगस्टर्स को कि आप ज्यादा बच्चे कीजिए। ठीक है, दो I know बहुत सारे बच्चों को लग रहा होगा कि ऐसा इंडिया में बिल्कुल उल्टा है, हम यहाँ पर पॉपुलेशन कंट्रोल की बात कर रहे हैं। जी हाँ, यूरोप के बहुत सारे देश ऐसे हैं, जापान है, बहुत सारे देश ऐसे हैं जहां पर पॉपुलेशन ग्रोथ रेट नेगेटिव है और वहां पर पॉपुलेशन को बढ़ाने की बात चल रही है। ठीक है, तो यहां पर एक इंटरेस्टिंग और भी पॉइंट है कि इंडिया जो है दुनिया की पांचवी सबसे बड़ी अर्थव्यवस्था है। ये नॉमिनल टर्म्स में है। इंडिया परचेजिंग पावर पैरिटी के टर्म्स में ऑलरेडी तीसरी सबसे बड़ी अर्थव्यवस्था है। ठीक है जी, तो यहां पर जो कहा जा रहा है कि अगले चार से पांच सालों में हम तीसरे नंबर की अर्थव्यवस्था हो जाएंगे, तो अब तीसरे नंबर पे है जर्मनी, चौथे पे है जापान, पांचवें पे है इंडिया। ये आपके लिए भी बहुत इंपॉर्टेंट है।
ठीक है जी, तो ये जो है पूरा का पूरा हमने डिस्कस कर लिया है। नेक्स्ट चलते हैं, Karnataka boast highest number of EV charging stations in India. देखिए इलेक्ट्रिकल व्हीकल्स को बढ़ावा देने के लिए या सिंपली कहें तो कार्बन एमिशंस को कम करना है, ग्लोबल वार्मिंग को ठीक करना है, क्लाइमेट चेंज जो हो रहा है उसको कैसे ठीक किया जाए, इस सब कवायद में जो है इलेक्ट्रिक व्हीकल्स एक बहुत इंपॉर्टेंट रोल प्ले करते हैं। यहां पर सबसे आगे बाजी मारी है कर्नाटका ने। देखिए जब भी हम बात करते हैं इलेक्ट्रिक व्हीकल्स की, जनरली लोग कहते हैं कि जी चार्जिंग स्टेशंस की कमी है, चार्ज कहां करेंगे हम अगर हमने व्हीकल खरीद भी लिया तो। यहां पर इंफ्रास्ट्रक्चर को डेवलप किया गया है कर्नाटका के द्वारा। अगर हम ओवरऑल की बात करें तो यहां पर उत्तर प्रदेश में सबसे ज्यादा आपको ये व्हीकल्स मिलते हैं, लगभग सात लाख पैंतालीस हजार इलेक्ट्रिक व्हीकल्स हैं उत्तर प्रदेश में और ये नंबर काफी बढ़ेगा। तो यहां पर कर्नाटका ने ये जानकारी किसने दी है? Bureau of energy efficiency, ministry of power. ठीक है, बहुत इंपॉर्टेंट है। देखिए ब्यूरो ऑफ एनर्जी एफिशिएंसी का एक और काम है, अगर आप देखेंगे जितने भी आप अपने घरों में इलेक्ट्रॉनिक अप्लायंसेस देखते होंगे, वहां पर रैंकिंग देखते होंगे, स्टार रेटिंग देखते होंगे, one star, two star, up to five star rating रहती है। तो ये भी आपका ब्यूरो ऑफ एनर्जी एफिशिएंसी ही देता है। मकसद क्या है कि धीरे धीरे हम अपनी पर कैपिटा एनर्जी कंजम्पशन को कैसे कम करें, ठीक है, या कहें तो कैसे हम ज्यादा एफिशिएंट हो सकते हैं एनर्जी कंजम्पशन में। ठीक है, तो यहां पर ये सबसे ज्यादा इलेक्ट्रिक चार्जिंग स्टेशंस कहां पर हैं? कर्नाटका में। चलिए आगे चलते हैं। नेक्स्ट है आपका India drops to 85 in Feb on global passport index. Global passport index जो है दिया जाता है हेनले पासपोर्ट इंडेक्स के द्वारा जारी किया जाता है। इंडिया में इसका मतलब इंडिया का जो रैंक है इसमें आ, पीछे गया है, पहले एटीएथ रैंक था, अब लुढ़क कर हो गया है एटी फिफ्थ। ठीक है जी, ये अपने आप में कंसर्न है। So Henley passport index is updated monthly. यहाँ पर छह कंट्रीज ऐसी हैं जो अभी भी टॉप पोजीशन होल्ड करती हैं, जिसमें कि आपका France, Germany, Italy, Spain, Japan, Singapore. तो आप देख सकते हैं इसमें चार देश यूरोप के हैं, दो देश जो हैं एशियाई देश हैं। ठीक है, सारे के सारे डेवलप्ड कंट्रीज हैं। और ये इंडेक्स जो है टोटल दिया जाता है 199 कंट्रीज के लिए और भारत का रैंक है इसमें एटी फिफ्थ। नेक्स्ट आता है आपका एफ ए टी एफ। ये एफ ए टी एफ में ग्रे लिस्ट से बाहर किया गया है कुछ देशों को। अब ये थोड़ा सा इस पे दो मिनट लेंगे क्योंकि इंपॉर्टेंट न्यूज है। देखिए एफ ए टी एफ जो है वो है financial action task force. Financial action task force जो है ये इसका गठन किया गया था जी सेवन नेशंस के द्वारा, जो सात सबसे बड़े इंडस्ट्रियलाइज्ड नेशंस हैं उनके द्वारा किया गया था। मकसद ये था, ये पेरिस बेस्ड ऑर्गेनाइजेशन है, मकसद ये था कि किस तरीके से जो मनी लॉन्ड्रिंग है, टेररिस्ट फाइनेंसिंग है, इसको रोका जाए। आप इसको ऐसे समझो कि जब भी हम टेररिस्ट टेररिज्म को रोकने की बात करते हैं, आतंकवाद को रोकने की बात करते हैं, तो इसमें एक बहुत इंपॉर्टेंट चीज आती है कि उनकी फंडिंग को रोका जाए। अब ये एक कह लीजिए ऑर्गेनाइजेशन है जो दुनिया भर में ट्रांजैक्शंस को को ट्रैक करता है और दुनिया के अलग-अलग देशों को बताता है कि आपकी ये ट्रांजैक्शंस जो हैं संदिग्ध हैं, ठीक है, और इन पे आप एक्शन लीजिए, इसको ठीक कीजिए ताकि किसी भी तरीके से जो एंटी नेशनल ऑर्गेनाइजेशंस हैं, एंटी सोशल ऑर्गेनाइजेशंस हैं, उन तक पैसा ना पहुंच सके। तो यहां पर जो है ग्रे लिस्ट में जो है कुछ देशों को बाहर किया गया है। इसमें सबसे इंपॉर्टेंट है यूएई, बहुत बड़ा देश है, ठीक है, पर कैपिटा इनकम के हिसाब से। यूनाइटेड अरब अमीरात जो है इसको ग्रे लिस्ट में डाला गया था 2022 में फाइनेंशियल एक्शन टास्क फोर्स की जो है के द्वारा। और इसके अलावा जो है बारबाडोस, जिब्राल्टर और युगांडा। बारबाडोस अगर आप देखेंगे कैरेबियन नेशंस में एक नेशन है, कैरेबियन आइलैंड्स, स्पेशली अगर आपने वेस्ट इंडीज की टीम देखी हो, ठीक है, वेस्ट इंडीज की टीम, तो वो कैरेबियन देशों अलग अलग छोटे छोटे आइलैंड कंट्री से मिलाकर वो वेस्ट इंडीज की एक टीम बनती है, तो वहीं पर आपको बारबाडोस भी मिलता है। जिब्राल्टर की बात करें तो जिब्राल्टर एक बहुत इंपॉर्टेंट स्ट्रेट है, ठीक है, अगर अफ्रीका और यूरोप का मैप देखेंगे तो बीच में बिल्कुल जो है स्ट्रेट है जहां से आप कह सकते हैं अटलांटिक ओशन और मेडिटेरेनियन सी को जोड़ता है। नेक्स्ट है आपका युगांडा। युगांडा जो है आपका देश है कि अफ्रीका कॉन्टिनेंट में, तो ये तीन देश जो हैं ग्रे लिस्ट से बाहर किए गए हैं। दो देशों को ऐड किया गया है, so that is Kenya and Namibia. अच्छा, इसमें एक और इंपॉर्टेंट पॉइंट है, ब्लैक लिस्ट भी जारी होती है, ठीक है। सो ग्रे लिस्ट और ब्लैक लिस्ट में क्या फर्क है? देखिए, ग्रे लिस्ट में यह होता है कि एक तरीके से वार्निंग है कि आप सुधर जाइए, ठीक कर लीजिए इसको, ठीक है, आपको वार्निंग दी जा रही है। अगर वो देश उस पर एक्शन ले लेता है तो उसको ग्रे लिस्ट से बाहर कर दिया जाता है। अगर रिपीटेड वार्निंग्स के बाद भी वो एक्शन नहीं लेते तो उसको ब्लैक लिस्ट में डाल दिया जाता है। अच्छा, फिर क्या होगा ब्लैक लिस्ट में डालने से? देखिए, ब्लैक लिस्ट में डालने से यह होगा कि उनकी जो दुनिया भर में वो जो ट्रेड करते हैं वो उस तरीके से ट्रेड नहीं कर पाएंगे, उन पर बहुत ज्यादा रिस्ट्रिक्शंस लग जाएंगी और उनकी इकोनॉमी को नुकसान होगा। सो, हमेशा जो भी देश इसमें ग्रे लिस्ट में डाले जाते हैं उनकी ये कोशिश होती है कि हम जो है जल्दी से जल्दी जो भी चीजें हमें बताई गई हैं हम उनको ठीक कर लें और हम इससे बाहर आ जाएं। सो, यहां पर एज ऑफ 23 फेब 2024 जो है फैटफ की ये ग्रे लिस्ट है। इसमें जो नाम है जो रिसेंटली ऐड हुए हैं और रिमूव हुए हैं वो बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है, ठीक है जी। फैटफ क्या है ये मैंने आपको बताया, financial action task force combating money laundering and terrorist financing. 1989 में ये बना था जी सेवन की मीटिंग में, हेडक्वार्टर इसका पेरिस है। इंडिया जो है इसका मेंबर बना है 2010 में, ठीक है। तो ये कुछ इंपॉर्टेंट फैक्ट्स है।
आगे चलते हैं। जापान की पॉपुलेशन श्रिंक कर रही है। जब ये मैंने आपको अभी जब जापान की अर्थव्यवस्था के बारे में हमने चर्चा की थी तब मैंने आपको इसके बारे में बताया था। यहां पर अगर हम बात करें तो जापान में आपको जो नंबर ऑफ बेबीज हैं 2023 फेल फॉर एट्थ स्ट्रेट ईयर, लगातार इनकी पॉपुलेशन कम होती जा रही है। एक अनुमान के अकॉर्डिंग अगर हम देखें तो यहां पर इनकी पॉपुलेशन अगले कुछ सालों में आ, यस अभी जो है लगभग 12 करोड़ 50 लाख है और 2070 तक, ठीक है, ये पॉपुलेशन 8 करोड़ 70 लाख रह जाएगी नेट पॉपुलेशन। तो लगातार इनकी पॉपुलेशन कम होती जा रही है, 30% से ज्यादा जो है ओवरऑल इनकी पॉपुलेशन कम हो जाएगी। तो ये लाइक जापान के लिए बहुत चिंता का विषय है, इसीलिए जापान जो है, और ऑब्वियसली इसमें एक और इंपॉर्टेंट पॉइंट क्या है, इनकी ओल्ड एज पॉपुलेशन बढ़ती जा रही है। तो कह सकते हैं कि हेल्थ पर जो उनका खर्चा है, इंफ्रास्ट्रक्चर पर खर्चा है, वो काफी बढ़ जाएगा, प्रोडक्टिव वर्कफोर्स कम होगी। तो इसको लेकर जैसे मैंने आपको पहले भी बताया बहुत सारे इंसेंटिव्स दिए जा रहे हैं सरकार के द्वारा कि ज्यादा पॉपुलेशन हो, ठीक है। चलिए नेक्स्ट है Transparency International Corruption Perception Index 2023। So Transparency International ने रिलीज किया है करप्शन परसेप्शन इंडेक्स। यहां पर एक बहुत इंपॉर्टेंट पॉइंट है परसेप्शन, कि कैसे आप परसीव करते हैं। देखो करप्शन को मेजर करना अपने आप में मुश्किल है, तो लोगों से पूछा जाता है, इंपॉर्टेंट लोगों से पूछा जाता है कि आपकी क्या राय है करप्शन को लेकर। तो यहां पर जो भारत का रैंक आया है वो 93rd है आउट ऑफ 180 कंट्रीज। अगेन जो बहुत अच्छा नहीं है, बहुत एनकरेजिंग नहीं है अगर हम देखें। So release by Transparency International, so their perceived level of public sector corruption according to experts and business people, ठीक है। तो जो बिजनेस के में लोग हैं और जो एक्सपर्ट्स हैं उनका क्या कहना है, इसमें जीरो टू हंड्रेड तक की रैंकिंग होती है। जीरो का मतलब बहुत ज्यादा करप्ट, हंड्रेड का मतलब कोई भी करप्ट नहीं है। जो है इस तरीके से इस चीज को शो किया जाता है। और इंडिया का जो रैंक है इसमें, जा कह लीजिए नंबर है टोटल 39 है, मतलब स्कोर जो है जीरो टू हंड्रेड के बीच में वो स्कोर 39 है और रैंक है 93, ठीक है जी। चलो अगर हम अपने नेबर्स की बात करें तो पाकिस्तान का 133, श्रीलंका का 115 और टॉप पे जो कंट्रीज हैं वो Denmark, Finland and New Zealand. Denmark और फिनलैंड जो है आपका यूरोप के देश हैं, नदरन यूरोप में, न्यूजीलैंड आपका ऑस्ट्रेलिया के जो है साउथ ईस्ट में आप देख सकते हैं। सिमिलरली सोमालिया, वेनेजुएला और सीरिया, ये तीन देश हैं जो आपके जो सबसे करप्ट माने गए हैं, ठीक है। इसमें आप देख सकते हैं सोमालिया आपका अफ्रीका कॉन्टिनेंट में, सीरिया आपका वेस्ट एशिया में या जिसको मिडल ईस्ट भी कहते हैं, और वेनेजुएला आपका साउथ अमेरिका कॉन्टिनेंट में, ठीक है जी।
नेक्स्ट है इंडिया का position, position maintained at forty second on international IP index. अब ये आईपी क्या होता है? Intellectual property. Intellectual property is like, एक एग्जांपल के लिए समझे, जैसे आप मान लीजिए एक राइटर हैं, आप किताब लिखते हैं तो वो कॉपीराइट होता है उस पर, ठीक है, वो कोई भी उसको पब्लिश नहीं कर सकता क्योंकि वो आपका जो है इंटेलेक्चुअल प्रॉपर्टी है। सिमिलरली ट्रेडमार्क्स है, बहुत सारी चीजें जो है इसमें आते हैं। ये हो गया आपका इंटेलेक्चुअल प्रॉपर्टी इंडेक्स। अच्छा, ये क्या चीज शो करता है किसी देश के लिए, एक इंडिविजुअल के लिए तो जैसे मैंने आपको बताया, देखिए देश के लिए ये शो करता है कि देश में इनोवेशन का क्या स्टेटस है। इनोवेशन, नवाचार, नई नई टेक्नोलॉजीज, नई नई चीजों को हम कितना बढ़ावा दे रहे हैं, कितना ज्यादा चीजें जो हैं नई लाई जा रही हैं एक इकोनॉमी में, एक देश में। तो यहां पर जो है ये ट्वेल्थ एडिशन आया है US chamber of commerce global innovation policy का, जिन्होंने इसके बारे में जानकारी दी, और इंडिया का फोर्टी सेकेंड रैंक है आउट ऑफ 55 कंट्रीज, ठीक है। तो ये भारत में रैंक है using 50 distinct criterias. Overall score की बात करें तो 38.64% है और इसमें यूएस टॉप पर है, यूके दूसरे नंबर पर है और तीसरे नंबर पे आपका फ्रांस है, ठीक है। तो ये देखो इस पे इंडिया काफी काम कर रहा है, नीति आयोग काफी काम कर रहा है, बट स्टिल जो है अभी रैंक हमारा फोर्टी सेकेंड है as per the this particular report. Next चलते हैं assessment of black necked cranes. देखिए ब्लैक नेक्ड क्रेन्स की असेसमेंट की जा रही है, ये किसके द्वारा की जा रही है? Wild life institute of India and zoological survey of India, ठीक है जी। Zoological survey of India have been carrying out the assessment of this. अब यहां पर 2016-17 में जो किया गया था, ये सर्वे किया गया था, इसमें देखा गया था 60 टू 69 इंडिविजुअल्स सर्वाइविंग है, ठीक है, ब्लैक नेक्ड क्रेन के। अब यहां पर देखिए, जब हम इन्वायरमेंट कंजर्वेशन की बात करते हैं तो हम ये बात करते हैं कि अलग-अलग जो जीव जंतु है वो किस तरीके से वो प्रजातियां लुप्त हो रही हैं, किस तरीके से वो एक्सटिंक्ट हो रही हैं, खत्म हो रही हैं। तो यहां पर इसको लेकर हमने एक wild life protection act pass किया। तो ये ब्लैक नेक्ड क्रेन जो है इसको रखा गया है शेड्यूल वन में। इसका मतलब ये होता है कि हमें शेड्यूल में जो शेड्यूल वन शेड्यूल टू में रखा गया है इसको प्रोटेक्शन की जरूरत है, और कितनी ज्यादा प्रोटेक्शन की जरूरत है। It is as good as saying कि मान लीजिए आप अपने प्रायोरिटी बेसिस पे कोई चीजें लिखते हैं, आप कहते हैं कि जी आज मेरे को मैथ्स पढ़ना है, इंग्लिश पढ़ना है, साइंस पढ़ना है, ठीक है, तो वो आपकी प्रायोरिटी लिस्ट में है, ठीक है। इस तरीके से आप अपनी प्रायोरिटी, तो ये प्रायोरिटी लिस्ट बताता है। ओके, नेक्स्ट जो है ये अपेंडिक्स वन में आता है साइट्स। ये अपने आप में क्वेश्चन है, convention on international trade in endangered species, endangered, ठीक है, जो प्रजातियां मतलब जो लुप्त होने वाली हैं, ठीक है, उन पर किस तरीके से हमें कार्रवाई करनी चाहिए। तो दुनिया भर के देशों ने मिलकर जो है इस पर काम किया, तो ये जो है कह लीजिए पास किया गया convention on international trade, international trade in endangered species.
इसमें अगर हम बात करें तो ये आपको कहां पर मिलता है भारत में? ये मिलता है चांगथांग सेंचुरी लद्दाख में, ठीक है, चांगथांग सेंचुरी लद्दाख में। इसके अलावा सोकार वेटलैंड साइट, ठीक है, सोकार वेटलैंड साइट जो कि अपने आप में एक रामसर वेटलैंड साइट भी है, ठीक है। रामसर वेटलैंड साइट्स क्या होता है किसी और सेशन में अलग से डिस्कस करेंगे। सो अभी के लिए सोकार वेटलैंड साइट पर भी आपको जो है ब्लैक नेक्ड क्रेन्स देखने को मिलते हैं। सो ये है ब्लैक नेक्ड क्रेन के बारे में जानकारी। तो कुल मिला के अगर हम बात करें तो यहां पर इसको schedule one of wild life protection act में रखा गया है, साइट्स में रखा गया है और ये लद्दाख में आपको मिलता है, इसको प्रोटेक्ट करने की बात चल रही है, ठीक है जी। नेक्स्ट है आपका conservation of critically endangered vultures in Wayanad, Wayanad constituency, Lok Sabha constituency of mister Rahul Gandhi और and neighbouring areas of Kerala as a part of establishing a vulture zone in South India. तो साउथ इंडिया में, दक्षिण भारत में वल्चर्स को कैसे प्रोटेक्ट किया जाए? uh, आपने अगर रामायण सीरियल में जटायु करेक्टर uh, के बारे में सुना है, ठीक है, आई आई होप बहुत लोगों ने सुना होगा, तो उसी से आप इसको uh, जो है रिलेट कीजिए। अच्छा, अब वल्चर्स की जो पॉपुलेशन है नाइनटीन नाइंटीज़ के दशक में काफी ज्यादा रिड्यूस हुई, इतनी ज्यादा रिड्यूस हुई कि 97% के लगभग अनुमान है कि 97% तक इनकी पॉपुलेशन खत्म हो गई। यहां पर जो है एक बहुत इंपॉर्टेंट ड्रग या कह लीजिए दवाई है जो इनके खात्मे का एक बहुत बड़ा कारण बना, दैट इज डिक्लोफिनैक, ठीक है। डिक्लोफिनैक क्या है? एक ड्रग है, एक दवाई है जो छिड़की जाती है, बट इस दवाई को जो है व्हेन दे कंज्यूम, ठीक है, वल्चर्स कंज्यूम करते हैं तो उनकी बॉडी में वो क्यूमुलेट होता है और धीरे धीरे उनकी पॉपुलेशन वाइप आउट हो गई, ठीक है। इससे उनको कई सारी बीमारियां हुई and they eventually like getting extinct. तो यहां पर जो है तीन स्टेट्स ने मिलकर, अब न्यूज क्या है कि तीन स्टेट्स ने मिलकर जो है ये सोचा है कि हम इनको, इनके नंबर्स को चेक करेंगे। हो, हो क्या रहा था, तीन राज्य अलग अलग जब इनके नंबर्स को देख रहे थे तो ओवरलैपिंग हो रही थी, तो ओवरलैपिंग ना हो, सही से हमें इनका नंबर पता लग सके वल्चर्स का, जो रिमेनिंग वल्चर्स हैं, ताकि इनकी प्रोटेक्शन के लिए आ, सही कदम उठाए जा सके, ठीक है जी। सो 320 individuals vultures were counted in the seven protected areas, ठीक है, 320 वल्चर यहां पर देखे गए हैं। इक्यावन इंडिविजुअल वल्चर जो हैं वायनाड वाइल्ड लाइफ सेंचुरी में है। वायनाड जैसे मैंने आपको बताया सदर्न इंडिया में, केरल में आता है, बॉर्डरिंग एरिया है, ठीक है, तमिलनाडु के साथ। सो यहां पर सो करना, केरल, कर्नाटक और तमिलनाडु का एरिया ओवरलैप यहां पर करता है। वल्चर्स जो है, जैसे मैंने आपको बताया कि यहां पर जो सबसे इंपॉर्टेंट चीज आई है वो है आपका diclofenac, used as a pain killer for cattle, ठीक है, पेन किलर के रूप में ये यूज किया जाता था, बट ये नुकसान हो गया है वल्चर्स का यहां पर।
So sighting of Himalayan griffon is only reported from the wild life sanctuary. इसके अलावा अगर हम बात करें उत्तर प्रदेश सरकार ने, उत्तर प्रदेश सरकार ने Jatayu conservation and breeding centre खोला, कहां पर? Maharajganj district of Uttar Pradesh, Maharajganj district of Uttar Pradesh में ब्रीडिंग सेंटर जो है जटायु। तो आई होप आपको ये चीज क्लियर हुई है। नेक्स्ट है आपका बुरगंडी एक प्राइवेट लिमिटेड ने एक लिस्ट जारी की है इंडिया की अलग-अलग कंपनीज की वैल्यूएशन के बारे में। देखिए वैल्यूएशन किसी कंपनी की क्या होता है कि मान लीजिए उस कंपनी के जितने सारे शेयर्स हैं, जितने एसेट्स हैं, अगर हम उसका एक वैल्यू निकालें, ठीक है, तो वो उसका क्या कहलाता है, वैल्यूएशन कहलाता है, ठीक है। अब यहां पर जो सबसे बड़ी कंपनी निकल कर आई है वो है रिलायंस इंडस्ट्रीज, ठीक है। इसके accordingly private Hurun India 500 top companies की बात यहां पर की गई है, तो सबसे बड़ी कंपनी जो है वो रिलायंस है भारत में। दूसरे नंबर पर टीसीएस, टाटा कंसल्टेंसी सर्विसेज, और तीसरे नंबर की जो है वो एचडीएफसी BANK है, ठीक है। अब रिसेंटली वैसे एचडीएफसी और एचडीएफसी BANK का मर्जर हो चुका है, तो यहां पर ये इंपॉर्टेंट है, तीन कंपनीज जो कह सकते हैं इंडिया की सबसे बड़ी कंपनीज है वैल्यूएशन के according. So 437 companies in 2023 private Hurun have women representations on their board. तो इसके अलावा लिखा गया है 26% कंपनीज ऐसी हैं जो लिस्टेड नहीं है स्टॉक एक्सचेंज में। अब ये क्या मतलब होता है स्टॉक एक्सचेंज में लिस्टेड नहीं है? मतलब आप और मैं या एक इंडिविजुअल लेवल पर कोई भी व्यक्ति उसके शेयर नहीं खरीद सकता, ठीक है। तो वो एक प्राइवेट लिमिटेड है, वो पब्लिक लिमिटेड कंपनी नहीं है, वो लोगों के पास उसके शेयर्स नहीं है, ठीक है। स्टॉक मार्केट में लिस्टेड नहीं है, स्टॉक मार्केट में उसके शेयर्स कोई खरीद बेच नहीं सकता। चलिए ये टॉपिक हमारा कंप्लीट होता है इंडेक्स वाला। आगे चलते हैं स्पोर्ट्स में। आई होप आपको अच्छा लग रहा है अभी यहां तक, और प्लीज जो मैं क्वेश्चन पूछता जाऊंगा बीच बीच में उनका आंसर आपने कमेंट सेक्शन बॉक्स में करना है। इट इज वेरी इंपॉर्टेंट कि आप जो है एक्टिवली इंगेज रहें पूरे के पूरे सेशन में, ठीक है। It should not be watched like a movie, it should be watched like a lecture, ठीक है। You should have a pen and papers, so you should be noting it down the important points also. चलो आगे चलते हैं स्पोर्ट्स। तो पहली न्यूज है खेलो इंडिया विंटर गेम्स, ठीक है जी। खेलो इंडिया विंटर गेम्स ये कहां पर हो, हुई है फेब में, फरवरी के महीने में ये हुई है आपकी जम्मू कश्मीर लद्दाख में, ठीक है। जम्मू कश्मीर एंड लद्दाख दो यूनियन टेरिटरीज में। आ, ये इसका मैस्केट है स्नो लेपर्ड, ठीक है, स्नो लेपर्ड। सो शीनेशी, ठीक है, शीनेशी या शान कहा गया है, तो ये इसका मैस्केट है। आ, इसको जैसे मैंने आपको बताया कि जम्मू कश्मीर में भी होगा और लद्दाख में भी ये होगा, ज्वाइंटली इसको ऑर्गेनाइज किया जाएगा, ठीक है। सेकंड पोर्शन गुलमर्ग जम्मू कश्मीर में, फर्स्ट पोर्शन लद्दाख में होगा। Snow skating, ice hockey, curling जो है शिफ्ट की गई है लद्दाख में, और बाकी जो स्पोर्टिंग इवेंट्स हैं वो कहां पर होंगे, गुलमर्ग में होंगे, ठीक है। यहां पर एक इंटरेस्टिंग पॉइंट ये है कि ये आपका सेकंड फेज जो है इसमें विंटर गेम्स का रखा गया है। चार स्नो स्पोर्ट्स हैं, sky mountaineering, alpine skiing, snowboard और नॉर्डिक स्कीइंग। ये आपका गुलमर्ग में होने जा रहा है। इसमें सबसे ज्यादा मेडल किसने जीते? आर्मी ने जीते, दूसरे नंबर पर कर्नाटका ने और तीसरे नंबर पर महाराष्ट्र ने ये जो है यहां पर मेडल जीते हैं। ठीक है, तो खेलो इंडिया विंटर गेम्स में सबसे ज्यादा मेडल किसने जीते हैं? आर्मी ने जीते हैं। चलिए नेक्स्ट है आपका Khelo India, fourth edition of Khelo India university games. ठीक है, यूनिवर्सिटी गेम्स मतलब यूनिवर्सिटी लेवल, यूनिवर्सिटी के जो कह लीजिए स्टूडेंट्स हैं वो रिप्रेजेंट करेंगे अपनी अपनी यूनिवर्सिटीज को। तो यहां पर इसका इसको वर्चुअली इनॉग्रेट किया प्राइम मिनिस्टर मोदी ने और उन्होंने, ये हुआ है आपका गुवाहाटी में। ठीक है जी, आप यहां पर आप देख सकते हैं, ये सिर्फ असम में ही नहीं हुआ, ये बाकी नॉर्थ ईस्टर्न स्टेट्स में भी हुआ है, चार और नॉर्थ ईस्टर्न स्टेट्स में भी हुआ है अगेन। तो ये भी एक तरीके से आप मान के चलिए एक पर्टिकुलर रीजन में इन गेम्स को ऑर्गेनाइज किया गया है। सो uh, ये 19 से 29 फरवरी, डेट याद करने की जरूरत नहीं है, डेट नहीं पूछता है कि किस से कब तक हुआ। ठीक है, लोकेशन आपको पता होनी चाहिए और उसमें सबसे ज्यादा मेडल किसको मिले ये आपका इंपॉर्टेंट होता है। ठीक है, तो इसमें 215 से ज्यादा यूनिवर्सिटीज ने पास पार्टिसिपेट किया और यहाँ पर अष्टलक्ष्मी जो है जो है मैस्कट। और जो इंपॉर्टेंट है इसमें कि सबसे ज्यादा मेडल्स किसने जीते, तो सबसे ज्यादा मेडल्स जो हैं जीते हैं चंडीगढ़ यूनिवर्सिटी ने। चंडीगढ़ यूनिवर्सिटी लांडरा पंजाब में, मोहाली में। इसमें please don't confuse it with Panjab University Chandigarh, so both are different. तो ये चंडीगढ़ यूनिवर्सिटी है। नेक्स्ट आपका लवली प्रोफेशनल यूनिवर्सिटी जालंधर और थर्ड नंबर पे है गुरु नानक देव यूनिवर्सिटी अमृतसर। तो इंसिडेंटली तीनों ही यूनिवर्सिटीज पंजाब की हैं और तीनों ने ये जो है मेडल्स यहां पर जीते हैं। सो चंडीगढ़, लवली और गुरु। ठीक है, चलिए ओके, नेक्स्ट नेक्स्ट है आपका फीफा वर्ल्ड कप 2026। जो है फीफा वर्ल्ड कप 2026 की अगर हम बात करें तो ये इसका शेड्यूल आ गया है। इसमें 48 टीम्स जो है पार्टिसिपेट करेंगी और 12 ग्रुप्स फॉर ऑफ 4, 12 ग्रुप्स होंगे, ठीक है, चार चार टीम्स के। और ये तीन देश मिलकर अगेन 2026 फीफा वर्ल्ड कप मतलब फुटबॉल का जो वर्ल्ड कप है उसको तीन देश मिलकर ऑर्गेनाइज कर रहे हैं, मैक्सिको, यूएस और कनाडा। अगर आप नॉर्थ अमेरिका का मैप देखेंगे तो सबसे नॉर्थ में आपको कनाडा, फिर यूएस और फिर मैक्सिको। तो तीनों देश मिलकर जो है इसको ऑर्गेनाइज कर रहे हैं। पहला मैच जो है आपका होगा मैक्सिको में और फाइनल जो मैच होगा वो यूएस में होगा। इस तरीके से बहुत सारे मैचेस यहां पर डिवाइड किए गए हैं। फीफा के जो प्रेसिडेंट हैं वो ज्ञानी इन्फेंट जो है इन्फेंटिनो जो इनका नाम है, थोड़ा सा प्रोनाउंसिएशन इधर उधर हो सकता है, please forgive me for that.
यहां पर अगर हम बात करें जो फीफा वर्ल्ड कप कतर, ठीक है, 2022 में हुआ था, वहां पर अर्जेंटीना ने ये जीता था, बहुत भव्य तरीके से वो मैच जो है लोगों ने देखा। इसमें अगर हम बात करें तो पहला जो मैच है, पहली बार जो फीफा वर्ल्ड कप खेला गया था, मेंस फीफा वर्ल्ड कप, वो 1930 में खेला गया था और जो वुमेन्स फीफा वर्ल्ड कप है वो 1991 में शुरू हुआ है, हाल ही में शुरू हुआ है, बहुत ज्यादा साल नहीं हुए हैं अगर देखें तो। और यहां पर अगर हम बात करें मेंस ब्राजील फुटबॉल टीम जो है इसने सबसे ज्यादा वर्ल्ड कप जीते हैं, पांच बार मेंस फुटबॉल वर्ल्ड कप जीता है ब्राजील ने। और दूसरे अगर हम बात करें वुमेन्स के लिए टीम में सबसे ज्यादा वर्ल्ड कप किसने जीता है, यूएस की टीम ने जीता है, ठीक है, यूएस की टीम ने जीता है, चार बार ये वर्ल्ड कप जीता गया है। तो ब्राजील ने पांच बार वर्ल्ड कप जीता है, अगर देशों में बात करें सबसे ज्यादा वर्ल्ड कप जीतने वाली टीम है, और वुमेन्स टीम में सबसे ज्यादा जीता है यूएस की टीम ने। नेक्स्ट है हैदराबाद में होस्ट होने जा रहा है फीफा वर्ल्ड कप का 2026 का क्वालिफायर मैच। देखिए इंडिया का मैच होने जा रहा है किसके साथ, कुवैत के साथ, ठीक है, कुवैत के साथ। वेस्ट एशिया में एक छोटा सा कंट्री है कुवैत, या जिसको मिडल ईस्ट भी कहा जाता है। इसके साथ क्वालिफायर मतलब क्वालिफाई करने के लिए जो मैच है, कौन सी टीम क्वालिफाई करेगी, ये मैच कहां होने जा रहा है, हैदराबाद में जून 6 को ये मैच होने जा रहा है, ठीक है। तो ऑब्वियसली काफी इंपॉर्टेंट होगा, काफी लोग इसको देखेंगे and it will be jointly hosted by, जैसे मैंने आपको बताया कि फीफा 2026 वर्ल्ड कप जो है कौन होस्ट करने जा रहा है, आपका यूएस, कनाडा एंड मैक्सिको। बहुत इंपॉर्टेंट है, बहुत सारे एग्जाम में पूछा जाता है। नेक्स्ट है आपका Ivory Coast wins Africa Cup of Nations. तो आइवरी कोस्ट ने अफ्रीका कप ऑफ नेशंस जीता है। आइवरी कोस्ट मैप में, अफ्रीका के मैप में कहां पर है, ये आपने, ये होमवर्क है आपका जो आपने एटलस में देखना है। हिंट दे दे रहा हूं, वेस्टर्न अफ्रीका। तो वेस्टर्न अफ्रीका में बहुत सारे छोटे छोटे देश हैं, प्लीज थोड़ा सा मैप को ध्यान से देखिएगा और उसमें आपको समझ आएगा कि एग्जैक्टली कौन कौन से छोटे छोटे देश हैं और उसमें आइवरी कोस्ट को आपको लोकेट करना है, ठीक है जी। नेक्स्ट न्यूज है आपकी जसप्रीत बुमराह, ठीक है। जसप्रीत बुमराह पहले इंडियन पेसर हो गए हैं नंबर वन आईसीसी टेस्ट रैंकिंग पे आने वाले, ठीक है। रिप्लेसेस रविचंद्र रविचंद्रन अश्विन। ये रैंकिंग जो है अभी तक नंबर वन रैंकिंग इनको तीनों फॉर्मेट्स में मिला है, टेस्ट मैच में, वनडे इंटरनेशनल में और आपका ट्वेंटी ट्वेंटी में। बहुत इंटरेस्टिंग है। और यहां पर अगर हम बात करें तो बुमराह जो है चौथे ऐसे भारतीय हो गए हैं जिनको फर्स्ट रैंकिंग, मतलब ओवरऑल अगर बॉलर्स में रैंकिंग में देखें तो सबसे पहले अगर आप देखें द लेजेंडरी बिशन सिंह बेदी, ठीक है, और उसके बाद जो है रिसेंटली रविंद्र जडेजा एंड अश्विन, और अब हो गए हैं जसप्रीत बुमराह। अब जसप्रीत बुमराह के साथ खासियत एक ये भी है कि अगर आप तीनों प्लेयर्स को देखेंगे, बाकी तीनों को देखेंगे बॉलर्स को, वो स्पिन बॉलर्स हैं, ठीक है। आ, ये जो है फास्ट बॉलर हैं, तो ये मीडियम पेसर फास्ट बॉलर जो है अगर हम बात करें तो यहां पर जसप्रीत बुमराह पहले भारतीय हो गए हैं जिन्होंने फर्स्ट रैंकिंग अचीव की है आईसीसी रैंकिंग। नेक्स्ट है आपका R Ashwin. Again R Ashwin जो है दूसरे ऐसे गेंदबाज हो गए हैं जिन्होंने 500 विकेट्स लिए हैं टेस्ट क्रिकेट में। अब ये टेस्ट क्रिकेट में सबसे ज्यादा विकेट किसकी है? अनिल कुंबले की, ठीक है, अनिल कुंबले की सबसे ज्यादा विकेट हैं और 10 विकेट एक इनिंग में लेने वाले बल्लेबाज हैं, सॉरी गेंदबाज हैं। पाकिस्तान की बल्लेबाजी के अगेंस्ट जो है उन्होंने 10 विकेट लिए थे, वेरी हिस्टोरिक मैच। अब मेरे को कमेंट सेक्शन बॉक्स में आप ये भी बताएंगे कि टोटल विकेट्स कितनी हैं अनिल कुंबले की, ठीक है, उन्होंने कितनी टोटल विकेट्स ली हैं ये आप कमेंट सेक्शन बॉक्स में लिखेंगे। चलो, सो सेकेंड इंडियन ये हमने डिस्कस कर लिया है, 500 wickets during the third test against England in Rajkot. तो ये इन्होंने कारनामा किया है थर्ड टेस्ट जो है जो हुआ था आपका इंग्लैंड के खिलाफ राजकोट में, ठीक है जी। नेक्स्ट न्यूज, जैसे कहते हैं ना दुख तकलीफ तकलीफ पीड़ा अभी खत्म नहीं हुई। अभी हमने वर्ल्ड कप जो है हार गए थे फाइनल, ठीक है, एक और वर्ल्ड कप फाइनल हम हार गए हैं, ऑस्ट्रेलिया से ही हार गए हैं। अंडर 19 मेंस वर्ल्ड कप जो है जो है ये हुआ आपका, सो ये साउथ अफ्रीका में हुआ था, यहां पर भी ऑस्ट्रेलिया जीती है, इंडिया जो है रनर अप है। बट अच्छी बात यह है टीम स्पिरिट अगर हम उसमें देखें गेम की स्पिरिट में, तो हम फाइनल तक यहां पर भी पहुंचे, ठीक है। तो यहां पर जो है Australia have won the under 19 men's ODI World Cup by beating India by 79 runs, ठीक है जी। नेक्स्ट न्यूज भी बड़ी इंटरेस्टिंग है, पथम निशंका, ठीक है, ये हो गए हैं पहले बल्लेबाज श्रीलंका के जिन्होंने वनडे इंटरनेशनल में 200 रन किए हैं। अच्छा, मेरे को कमेंट सेक्शन बॉक्स में बताओ, अभी मैं बताऊंगा आपको दो मिनट के बाद भी, पॉज करके सोचना, इंडिया के कौन कौन से बैट्समैन हैं जिन्होंने 200 स्कोर किया है, ठीक है, कौन कौन से हैं जिन्होंने 200 स्कोर किया है और फास्टेस्ट किसने किया है ये भी बताना, ठीक है। चलो, तो पथम निशंका जो है श्रीलंका के हैं। अब सवाल आता है कि किसके खिलाफ उन्होंने ये स्कोर किया है, ठीक है, तो उन्होंने ये स्कोर किया है अफगानिस्तान के खिलाफ, ठीक है, अफगानिस्तान की टीम के खिलाफ। And please mind it, Afghanistan की टीम को अभी हल्के में मत लिया जाए, खासकर उनकी वर्ल्ड कप की परफॉर्मेंस के बाद, ठीक है। तो यहाँ पर उन्होंने 210 रन किए हैं और surpassing the iconic 189 by Sanath Jayasuriya. Sanath Jayasuriya जो कि कैप्टन रहे हैं श्रीलंका की टीम के, बहुत बेहतरीन बल्लेबाज माने जाते थे, उनके रिकॉर्ड को तोड़कर जो है ये पहले बल्लेबाज हो गए हैं। ओवरऑल अगर हम बात करें तो फास्टेस्ट डबल टन जो है वो है ईशान किशन की, बांग्लादेश के खिलाफ 2022 में किया था, 126 गेंदों में 200 रन किए थे। दूसरा जो मैक्सवेल ने अभी रिसेंटली, अगर आपको याद हो, वर्ल्ड कप में 128 गेंदों में 201 रन जो है यहां पर लगाए गए थे। चलिए आगे चलते हैं। नेक्स्ट है इतिहाद एयरवेज जो है प्रिंसिपल स्पॉन्सर बन गया है चेन्नई सुपर किंग्स का, ठीक है, चेन्नई सुपर किंग्स का प्रिंसिपल स्पॉन्सर बन गया है। अबू धाबी बेस्ड जो ये एतिहाद एयरवेज है, और यहां पर इन्होंने लास्ट ईयर कैटरीना कैफ जो है उनको चुना है एज अ ब्रांड एम्बेसडर, ठीक है, एज अ ब्रांड एम्बेसडर जो है उनको चुना है। नेक्स्ट है नामीबिया के बेट बल्लेबाज हैं जैन निकोल लॉफ्टी, इन्होंने फास्टेस्ट एवर 2020 सेंचुरी जो है यहां जड़ दी है, ठीक है। फास्टेस्ट 2020 सेंचुरी कहां के? नामीबिया। नामीबिया आपका अफ्रीका कॉन्टिनेंट में, ठीक है, अगर आप देखेंगे साउथ वेस्ट में, ठीक है, साउथ अफ्रीका के पास में, साउथ अफ्रीका के नॉर्थ में देखिएगा नामीबिया आपको एक देश मिलता है। नामीब डेजर्ट बहुत फेमस है वहां पर, ठीक है, उसके पास में से एक बेंगुएला करंट निकलती है। मैं कहां ज्योग्राफी में चला गया, चलो वापिस आते हैं स्पोर्ट्स में। देखो ये तरीका है, ठीक है, जब भी आप एग्जाम्स की तैयारी कर रहे हैं तो एक जब चीज के बारे में पढ़ते हैं तो उससे बाकी चीजों को रिलेट करने की कोशिश कीजिए, ठीक है। नामीबिया, नामीबिया के बाद जो है आपके दिमाग में तीन चार फैक्ट्स आ जाने चाहिए, ठीक है, तो इससे क्या होगा, आपकी इंटरलिंकेज बढ़ेगी, आपको चीजें याद रहेंगी, ठीक है। चलो तो यहां पर अगर आप देखेंगे इन्होंने अभी रिसेंटली नेपाल के एक प्लेयर हैं जिनका नाम है कुशाल मल्ला, ठीक है, इन्होंने सेंचुरी मारी थी, फास्टेस्ट सेंचुरी, बेचारे इनका रिकॉर्ड ज्यादा टाइम चला नहीं। और यहां पर अगर आप देखोगे इनकी जो सेंचुरी है वो चौंतीस गेंदों में थी, और जो ये प्लेयर हैं, ठीक है, जैन निकोल, ठीक है, जैन निकोल, ठीक है, जान निकाल ली इन्होंने, ठीक है, जान निकाल ली, सीधा सीधा ऐसे याद रखें तो बॉल 33 बॉलों में सेंचुरी मार दी, ठीक है, 33 बॉलों में सेंचुरी, हर गेंद पे तीन रन है, ऐसे मोटा मोटा समझो। ये इन्होंने किसके खिलाफ किया है? नेपाल। नेपाल के जो बल्लेबाज थे उन्होंने मंगोलिया के खिलाफ किया था। इससे पहले रोहित शर्मा अगर आप देखें तो उन्होंने 2017 में 35 गेंदों में ये सेंचुरी जो है की थी। नेक्स्ट न्यूज है अगेन क्रिकेट से ही है, बाबर आजम जो हैं ट्वेंटी ट्वेंटी में दस हजार रन बनाने वाले सबसे तेज बल्लेबाज हो गए हैं, ठीक है, सबसे ज्यादा जो है तेजी से इन्होंने रन बनाए हैं। इन्होंने दस हजार रन पूरे करने के लिए दो सौ इकहत्तर इनिंग्स जो है जो है इनको लगी, और यहां पर क्रिस गेल को लगी थी दो सौ पचासी innings, two eighty five innings, and the Kohli took two ninety nine innings to reach this milestone. तो यहां पर बाबर आजम फास्टेस्ट क्विकेस्ट बन गए हैं to reach ten thousand run in twenty twenty. Next है सीएट जो है उनको पिक किया गया है ऑफिशियल पार्टनर फॉर आईपीएल। सीएट जो है सिलेक्ट किए गए हैं ऑफिशियल पार्टनर, और company spend about 240 crore over the period of five years, 240 crore रुपए यहां पर खर्च करेगी सीएट। और बीसीसीआई ने रिपोर्टेडली चार आईपीएल स्पॉन्सरशिप स्लॉट्स दिए हैं, चौदह सौ पचासी करोड़, 1485 करोड़, 1485 करोड़। So IPL has become a big brand, ठीक है, BCCI is minting lot of money. So यहां पर जो है सीएट ऑफिशियल पार्टनर बना है। अच्छी बात यह है कि दुनिया के बहुत सारे कंपनीज भी इसमें पार्टिसिपेट करना चाहती हैं।
नेक्स्ट है जय शाह, जो कि गृह मंत्री अमित शाह जी के बेटे हैं, और जय शाह उनको उनको रीअपॉइंट किया गया है ACC chairperson for the third successive year. ठीक है, एसीसी क्या है? एशियन क्रिकेट काउंसिल। ठीक है, एशियन क्रिकेट काउंसिल के उनको चेयरपर्सन चुना गया है। इससे पहले जो है उसके चेयरपर्सन थे बांग्लादेश क्रिकेट बोर्ड के अध्यक्ष नजमुल हसन। ठीक है, अब जो जय शाह हैं वो बन गए हैं एसीसी चेयरपर्सन। नेक्स्ट जो न्यूज है, Yathiraj Pramod Krishna win gold at para badminton world championship. देखिए, जहां पर भी आपको ये पैरा शब्द मिलता है वहां उसका मतलब ये है कि उस पैरा गेम्स में हमारे जो दिव्यांगजन है, हमारे जो डिफरेंटली एबल्ड हैं, उन वो जो है यहां पर पार्टिसिपेट करते हैं। ठीक है, तो जैसे पैरालंपिक्स होता है तो पैरा ओलंपिक्स जिसमें कि दिव्यांगजन पार्टिसिपेट करते हैं वो वाले ओलंपिक्स। ठीक है, इसी तरीके से para badminton world cup championship. ठीक है, तो यहां पर वर्ल्ड चैंपियनशिप में सुहास यातिराज, प्रमोद भगत और कृष्ण नागर ने गोल्ड मेडल जीते हैं मेंस सिंगल्स में at the para badminton championship. तो ये अपने आप में बहुत अच्छी बात है। नेक्स्ट है India beat Thailand to win first ever badminton team championship title. India ने थाईलैंड को हरा दिया है पहली बार इस एशिया टीम चैंपियनशिप टाइटल में भारत ने जीता है गोल्ड मेडल, और ये वुमेन्स टीम ने कारनामा करके दिखाया है। इंटरेस्टिंग ये है, अभी तक जो मेंस टीम जीत पाई थी वो ब्रॉन्ज मेडल जीत पाई थी, वुमेन्स टीम ने यहां पर गोल्ड मेडल जीत लिया है। ठीक है जी, सो ये आपका फेब में हुआ, led by PV Sindhu and youngster Anmol Kharb. ठीक है, तो इनके द्वारा ये जीता गया है, पूरी टीम थी, टीम का एफर्ट है ये, और first ever gold medal at the badminton championship. Indian men's team जैसे मैंने आपको बताया 2016 और 2020 में ब्रॉन्ज मेडल जीता। ठीक है, चलिए, Khelo India athletes emerged as the out performers in Li Ning Sri Lanka international badminton challenger 2024। सबसे पहले तो ना इसका नाम बड़ा इंटरेस्टिंग है, क्यों? क्योंकि अगर मान लीजिए सीधा सीधा यही क्वेश्चन पूछ लिया जाए कि ली निंग ये जो कंपटीशन है बैडमिंटन का ये कहां पर होता है, ठीक है, तो बहुत जिसने नहीं पढ़ा होगा वो श्रीलंका तो बिल्कुल भी टिक नहीं करके आएगा। ठीक है, चार ऑप्शन में लिखा होगा मलेशिया, कोरिया, चाइना, ठीक है, और एक लिखा होगा श्रीलंका, तो ली निंग जो है नाम नहीं लग रहा है। तो प्लीज पहले तो ये ध्यान रखिएगा कि श्रीलंका का है। और दूसरा ये है यहां पर 2024 यहां पर ईशा रानी बरुआ नॉर्थ ईस्ट से आती हैं, उन्होंने गोल्ड मेडल जीता है वुमेन सिंगल्स कैटेगरी में। ठीक है, वुमेन सिंगल्स कैटेगरी में यहां पर आप देख सकते हैं इन्होंने, ठीक है, भारत के लिए गोल्ड मेडल जीता है। So 200 players from 14 countries took part in the challenge. ठीक है, तो यहां पर 200 से ज्यादा प्लेयर्स ने 14 देशों से यहां पर पार्टिसिपेट किया। नेक्स्ट है सुमित नागल, उन्होंने जीता है Chennai open ATP challenger trophy tennis में। So tennis Chennai open OTP challenger India top ranked Sumit Nagal emerged victorious in his fifth challenger title. तो पांचवा चैलेंजर टाइटल है इनका, इन्होंने हराया है लूका नार्दी ऑफ इटली। ठीक है, so this is first in the series of ATP challenger.
Hundred events to be held in India, तो ये भारत में होता है, इंपॉर्टेंट है। uh, देखो टेनिस में जो सबसे ज्यादा इंपॉर्टेंट है वो आपको चारों ग्रैंड स्लैम्स हैं। चारों ग्रैंड स्लैम में सबसे पहले कहां पर होता है? ऑस्ट्रेलियन ओपन होता है, फिर पेरिस होता है, फिर विंबलडन होता है, फिर यूएस ओपन होता है। ये सीक्वेंस है, ये आपको पता होना चाहिए। नेक्स्ट है आपका मुंबई ओपन 2024। यहां पर आप देख सकते हैं L N T Mumbai open WTA tournament. ये जो है प्रोफेशनल वुमेन्स टेनिस टूर्नामेंट होता है, ये भी आपका फेब में हुआ। और ये भी आपका tournament is a part of 2024 WTA 125 tournaments. तो यहां पर जो है दारजा सेमिनिस्त सेमिनिस्तिजा, ठीक है, थोड़ा सा नाम जो है Latvia beats Storm Hunter of Australia, ठीक है, तो यहां पर उन्होंने हरा दिया है। नेक्स्ट है ईगा स्वातिक, ठीक है, वेरी फेमस प्लेयर ईदा ईगा स्वातिक ने जीत लिया है कतर ओपन चैंपियनशिप, ठीक है, कतर ओपन चैंपियनशिप। नेक्स्ट हम चलते हैं, so straight third year Qatar Open championship, इन्होंने डिफीट किया है लीना रेबिया किना को, ठीक है जी। Next Indian squash player Abhay Singh wins Goodfellow Classic squash tourna in Toronto. तो यहां पर इन्होंने स्क्वैश में जो है uh, जीता है टाइटल। तो ये जो है सबसे पहले आपको ये समझना है कि पीएसए का फुल फॉर्म क्या है, professional squash association. So professional squash squash association, Abhay Singh from Chennai clinched the Goodfellow Classic PSA challenger title. ये कहां पर हुआ आपका? टोरंटो कनाडा में, ठीक है, टोरंटो कनाडा में हुआ। और ये इंडिया के स्क्वैश के प्लेयर हैं अभय सिंह, ठीक है, इन्होंने ये जीता है। So Asian Games gold medalist has won his eighth PSA World Tour title. Sports minister ने हैंडओवर किया है chess olympiad torch to Budapest. Budapest किसकी कैपिटल है, कहां पर है वो देश, कहां पर है, और बुदापेस्ट किसकी कैपिटल है, किस कॉन्टिनेंट में है, ये प्लीज कमेंट सेक्शन बॉक्स में लिखिए। अभी मैं आपको बताऊंगा दो मिनट में, बट जस्ट जब भी मैं क्वेश्चन पूछ रहा हूं तो प्लीज पॉज कीजिए, just think in your mind के तीन चार सेकंड थोड़ा सोचिए कि कहां पर है ये। दूसरा ये बताइए कि चेस ओलंपियाड भारत में हुआ था, पिछला चेस ओलंपियाड, ठीक है, किस स्टेट में हुआ था, किस राज्य में हुआ था, ये क्वेश्चन, दो क्वेश्चन है। चलो, तो union minister for youth affairs and sports Anurag Singh Thakur, उन्होंने along with the International Chess Federation president handover किया है आपका chess olympiad torch to Budapest Hungary, ठीक है, बूढ़ा है, बूढ़े हैं और हंगरी हैं, ठीक है, तो इस तरीके से याद रख सकते हैं। So host 45th edition of chess olympiad और 44th edition of chess olympiad कहां पर हुआ था? चेन्नई में, तमिलनाडु में, ठीक है जी, चेन्नई तमिलनाडु में ये हुआ था। नेक्स्ट है अभिनव बिंद्रा जो है होने जा रहे हैं torch bearer for 2024 Paris Olympics, ठीक है। टॉर्च बियरर का मतलब होता है जो लीड करेगा, भारत की टीम को लीड करेगा, तो सबसे आगे रहेंगे, हमारे भारत के झंडे को, ठीक है, आगे लेकर चलेंगे। तो यहां पर अभिनव बिंद्रा, अभिनव बिंद्रा के अगर बारे में बात करें तो पहला इंडिविजुअल गोल्ड मेडल जीता था 2008 में बीजिंग ओलंपिक्स में, ठीक है।
टेन मीटर एयर राइफल में बीजिंग ओलंपिक्स में रिसेंटली जो नीरज चोपड़ा ने जो जीता है वो क्या है, ठीक है, वो भी फर्स्ट गोल्ड था, वो एथलेटिक्स में था, ठीक है, इनका शूटिंग में है, तो ये थोड़ा सा ध्यान रखना। सो सेकंड इंडिविजुअल गोल्ड आप उसको कह सकते हैं ओवरऑल, ठीक है, जो नीरज चोपड़ा का। So Paris Olympics schedule to take place जुलाई में होने जा रहा है और ये अभिनव बिंद्रा इसको जो है टॉर्च बीयरर होंगे। नेक्स्ट है बिम्स्टेक एक्वाटिक्स चैंपियनशिप 2024। बिम्स्टेक क्या है, सबसे पहले तो ये सवाल आता है, यही अपने आप में क्वेश्चन है आपका, बिम्स्टेक क्या है और इसका हेडक्वार्टर कहां पर है। बिम्स्टेक है आपका Bay of Bengal initiative for multi sectoral technical cooperation. कुल मिला के कहें बंगाल की खाड़ी, बे ऑफ बंगाल के आसपास के जो देश हैं उनका एक समूह है, सात देशों का एक समूह है जो कि अलग अलग क्षेत्रों में काम करते हैं, इकोनॉमी में, ट्रेड में, इन्वेस्टमेंट्स में, और अब जो है स्पोर्ट्स में भी इन्होंने शुरू किया है, ठीक है। सो ये किया, ये इवेंट कहां पर हुआ? दिल्ली में, doctor Shyama Prasad Mukherjee swimming pool complex, ठीक है जी। और ये कंपटीशन हुआ for under 20 age category in three sporting event, swimming, water polo and diving events. अगर यहां पर बात करें सो इसकी अनाउंसमेंट की गई थी by prime minister Modi along with the fourth BIMSTEC summit in 2018। 2018 में इसके बारे में बात किया गया था। इंडिया, नेपाल, भूटान, बांग्लादेश, थाईलैंड, म्यांमार और श्रीलंका, ठीक है, ये बिम्स्टेक के मेंबर्स हैं। इसमें मालदीव्स नहीं आता है, पाकिस्तान, अफगानिस्तान नहीं आता है, ये थोड़ा सा ध्यान में रखिएगा, ठीक है। सात इसमें देश आते हैं और इसका हेडक्वार्टर कहां पर है? ढाका बांग्लादेश में है, ठीक है। ढाका बांग्लादेश में आप ऐसे समझ लो कि इस पूरे एरिया में जो सेंटर कौन सा पड़ रहा है, ये ढाका पड़ रहा है, ठीक है, ढाका पड़ रहा है ओवरऑल सेंटर में, तो सेंटर में है ढाका में, ठीक है। तो ये हो गया आपका बिम्स्टेक के बारे में जानकारी और जो हमने एक्वाटिक्स चैंपियनशिप देखा, एक्वाटिक्स चैंपियनशिप देखा। नेक्स्ट है स्विट्जरलैंड टूरिज्म जो है, स्विट्जरलैंड की सरकार जो वहां की टूरिज्म कह लीजिए मंत्रालय है, और उन्होंने ऑनर किया है किसको? Neeraj Chopra with plaque at Jungfrau's ice palace. तो ये इनको ऑनर किया गया है। इनका मकसद है कि सीधा सीधा स्विट्जरलैंड में टूरिज्म भी बढ़े, स्पोर्ट्स एक्टिविटीज भी बढ़े, ठीक है। और जो विंटर स्पोर्ट्स जिसे कहा जाता है वो उन एक्टिविटीज में भी लोग जो है वहां पर जाकर काम करें और वहां पर जाकर खेले कूदे, ठीक है। तो यहां पर किस देश ने जो है उनको ऑनर किया है, तो स्विट्जरलैंड, ठीक है जी। नेक्स्ट है Olympic quota secured. So Anush Agarwal, ठीक है, अनुष अग्रवाल ने जो कि ब्रॉन्ज मेडलिस्ट थे 2023 एशियन गेम्स में, उन्होंने सिक्योर कर लिया है पेरिस ओलंपिक्स में अपना स्थान, ठीक है, पेरिस ओलंपिक्स में अपना स्थान घुड़सवारी में। सो uh, सो जो एग्जैक्ट डिसिप्लिन है दैट इज ड्रेसेज डिसिप्लिन, ठीक है, ड्रेसेज डिसिप्लिन में इन्होंने जीता है, uh, या कह लीजिए अपनी जगह बना ली है पेरिस ओलंपिक्स में। Anush Agarwal has clinched the India's first individual bronze at Asian Games in dressage last year, ठीक है। तो ये जो है किसने जीता है आपका अनुष अग्रवाल। नेक्स्ट है India includes 11th Asian Indoor Athletics Championship with 3 gold, 1 silver and 2 national records. तो ये भी अपने आप में काफी अच्छा था परफॉर्मेंस भारत का। इलेवेंथ एशियन इंडोर चैंपियनशिप, यहां पर ध्यान देना इंडोर है, इंडोर एथलेटिक चैंपियनशिप, ठीक है। तो ये तेहरान में, ईरान में हुआ और इसमें एथलीट ज्योति याराजी, इन्होंने जीता है गोल्ड मेडल वुमेन 60 मीटर में और वर्ल्ड अपना देश का जो नेशनल रिकॉर्ड है उसको तोड़ दिया है, टाइमिंग ऑफ 8.12 सेकेंड, जो कि अपने आप में एक नेशनल रिकॉर्ड है। इसके अलावा तेजेंद्र सिंह तूर, इन्होंने 19 ईयर ओल्ड नेशनल रिकॉर्ड तोड़ा है और गोल्ड जीता है throw of 19.7 metre, shot put throw. यहां पर अगर हम बात करें हरमिलन बेंस की, उन्होंने गोल्ड मेडल जीता है वुमेन्स 1500 मीटर कैटेगरी में। India bags 14 medals including 9 golds in archery Asia Cup. Archery मतलब आपका तीरंदाजी, ठीक है जी, बगदाद में हुआ, इराक में। देखो जो भी स्पोर्टिंग इवेंट्स हैं उनमें आपका इंपॉर्टेंट क्या क्या चीजें हैं, एक तो लोकेशन कौन सी है और इंडिया का क्या रैंक रहा, इंडिया के इंपॉर्टेंट प्लेयर्स हैं, match the following type of question पूछे जाते हैं, तो ये कुछ आपके इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस हैं, ठीक है। चलो, India finished archery cup Asia cup 2024 with 14 medals. यहां पर जो दीपिका कुमारी, यहां पर आप देख सकते हैं 3 टाइम ओलंपियन, गोल्ड मेडल जीता उन्होंने। Dheeraj Bommadevara gold medal, Praneet Kaur gold medal and Prathamesh Jawkar gold medal, ठीक है। तो ये सब प्लेयर्स ने जीता है गोल्ड मेडल आर्चरी में, तीरंदाजी में। नेक्स्ट है पीटी उषा जी को लाइफ टाइम अचीवमेंट अवार्ड दिया जा रहा है। सवाल आता है कि लाइफ टाइम अचीवमेंट अवार्ड कौन दे रहा है, तो यहां पर लाइफ टाइम अचीवमेंट अवार्ड दिया जा रहा है sports journalist federation of India. Sports journalist मतलब जो लाइक स्पोर्ट्स के बारे में लिखते हैं, जो जर्नलिस्ट स्पोर्ट्स के बारे में स्पोर्ट्स को कवर करते हैं। देन आपका Delhi sports journalist journalist association, उनके द्वारा पीटी उषा जी को लाइफ टाइम अचीवमेंट अवार्ड दिया जा रहा है। अब मेरे को पीटी उषा जी के बारे में अभी रिसेंटली बहुत एक इंपॉर्टेंट फैक्ट है, ठीक है, वो कमेंट सेक्शन बॉक्स में आप लिखेंगे। पीटी उषा जी के बारे में एक रिसेंटली रिसेंटली एक बड़ा इंपॉर्टेंट फैक्ट है, जिन बच्चों को पता है वो कमेंट सेक्शन बॉक्स में लिखेंगे ताकि बाकी लोगों को भी पता लगे। जिनका आंसर सही होगा वो हम उसको हार्ट देंगे। देखिए आइडिया ये है कि हर एक चीज ना आपको इस सोशल मीडिया के माध्यम से जो हर चीज बहुत आसानी से मिल जा रही है, आप भी अपनी तरफ से कोशिश करें, सर्च करें, ठीक है, इंक्विजिटिवनेस रखें, ठीक है। तो इट इज वेरी इंपॉर्टेंट कि आप अपने अंदर वो जिज्ञासा लेकर आए चीजों को जानने की। चलो आगे चलते हैं।
नेक्स्ट है आपका Tawangchu Tides International Kayaking Championship 2024 begins in Arunachal Pradesh. देखिए अब ये यहाँ पर ये वाटर स्पोर्ट्स है, आपने रिवर राफ्टिंग के बारे में सुना होगा। रिवर राफ्टिंग में क्या रहता है कि बहुत सारे लोग जो है नौका चलाते हैं, ठीक है, और जो है एडवेंचर स्पोर्ट्स में इसको गिना जाता है, ठीक है। नदी है, नदी में बहुत सारे रैपिड्स हैं, ठीक है, तो वहाँ पर आपका जो बोट है, ठीक है, उसमें बहुत सारा कह लीजिए मूवमेंट आपको देखने को मिलता है। इस वैसे ही इंडिविजुअल एक व्यक्ति जब बोट चलाता है उसको क्याकिंग बोलते हैं। अब अरुणाचल प्रदेश को के टूरिज्म को बढ़ाने के लिए सरकार जो है वहाँ पर बहुत सारी नदियाँ हैं, वहाँ पर इस तरीके का इंटरनेशनल क्याकिंग टूर्नामेंट कर रही है, ठीक है। सो आइडिया है इस कि अरुणाचल प्रदेश का टूरिज्म बढ़े, वहाँ पर जो एडवेंचर स्पोर्ट्स स्पोर्ट्स करने वाले हैं उनको बढ़ावा मिले, that is the idea. So ये आपका हो रहा है त्वांगचू, ठीक है, त्वांग से याद रखना, त्वांग वेरी फेमस प्लेस, ठीक है, मोनेस्ट्री भी है, अरुणाचल प्रदेश में है, तो वहाँ पर Tawangchu Tides International Kayaking Championship हो रहा है, ठीक है जी। Event organized by uh, called Switch from 7 to 9th Feb. Uh, a total of 51 kayakers from different countries are participating in it. Next है स्पोर्ट्स स्टार एसेस अवार्ड 2024। यहाँ पर तमिलनाडु को बेस्ट स्टेट का अवार्ड दिया गया है for the promotion of sports, क्योंकि तमिलनाडु ने टोटल जो है पैसा खर्च किया है 770 करोड़, ठीक है, तमिलनाडु ने खर्च किया है for the promotion of the sports, ठीक है। uh, अगर ओवरऑल रैंक्स की बात करें, मुरलीधरन जो है, मुथाया मुरलीधरन श्रीलंका के बहुत फेमस गेंदबाज हैं, 800 uh, जो है विकेट्स उन्होंने ली हैं, first ever international icon award इनको दिया गया है। IDFC first bank life time achievement award दिया गया है। जो चैंपियन वेट लिफ्टर हैं कर्णम मलेश्वरी, 2000 के ओलंपिक्स में इन्होंने ब्रॉन्ज मेडल जीता था, ठीक है। और इसके अलावा फॉर्मर इंडिया क्रिकेटर, ठीक है, चंदू बॉर्डे, ठीक है, इनको जो है लाइफ टाइम अचीवमेंट अवार्ड दिया गया है। Australia opens men's double championship, ये है आपका रोहन बोपन्ना, ठीक है, रोहन बोपन्ना जो 43 की एज में भी खेल रहे हैं, ठीक है, अपने आप में मोटिवेशन है सारे यंगस्टर्स के लिए। So Rohan Bopanna won the ace of the aces award, ठीक है। तो ये ओवरऑल है sportsman of the year award, Satwik Sairaj Rankireddy and Chirag Shetty, इन दोनों को, दोनों प्लेयर्स को बेहतरीन प्लेयर बैडमिंटन के क्या अवार्ड मिला है इनको? अभी रिसेंटली मेजर ध्यानचंद खेल रत्न अवार्ड भी दिया गया है, जो कि हाईएस्ट स्पोर्टिंग अवार्ड है भारत में गवर्नमेंट ऑफ इंडिया के द्वारा। Sports women of the year award Ramesh Babu Vaishali grand master, Sift Kumar Samra shooter, ठीक है, ये दोनों प्लेयर्स। देखो ये गेम भी आपको ध्यान में होनी चाहिए, ठीक है, गेम भी आपको ध्यान में रखना है।
Okay, so sports women of the year, para sports Sumit Antil javelin, T Murugesan badminton sports women, और coach of the year Rahul Dravid, ठीक है जी। Life time achievement award Chandu Borde, Karnam Malleswari हमने डिस्कस किया। Sports star, sports star of the year that is Neeraj Chopra, ठीक है जी, जैवलिन थ्रोअर। और sports star of the year female Sheetal Devi archer. Best state अभी हमने डिस्कस किया तमिलनाडु, 770 करोड़ खर्च किए हैं। Best PSU NTPC National Thermal Power Corporation Limited. Best corporate for the promotion of sports Tata Steel. Best university for the promotion of sports वो कौन सा है आपका? SRM Institute of Science and Technology. Ace of the Aces award क्या है? रोहन बोपन्ना, ये हमने डिस्कस किया। एंड इंटरनेशनल आइकन मुथैया मुरलीधरन, ठीक है जी। चलो सेकेंड एडिशन हुआ है Pangong frozen lake marathon. Pangong lake बहुत फेमस, एक दो मूवीज में आपने देखी है, देखा होगा पैंगोंग लेक को। कमेंट सेक्शन बॉक्स में अगेन लिखना कहाँ कौन सी मूवी में देखा है। मूवी तो सब लोग मतलब बहुत लोग देखते हैं, ठीक है, national favourite, one of the favourite pastime है, तो किस मूवी में दिखाया गया है ये लिखना। So Pangong frozen lake marathon जो है ये सर्दियों में पूरा फ्रोज फ्रोजन हो जाती है, जम जाती है, तो यहां पर मैराथन हुआ है, ठीक है। तो यहां पर जो मैराथन हुआ है ये किसने जीता? Bhagwan Singh and Mahesh Khurana from Bhopal have completed the Pangong frozen lake marathon held in Leh Ladakh. और ये जो है फर्स्ट माउंटेनियर हैं मध्य प्रदेश के to conquer the world's highest peak Mount Everest. So जो भगवान सिंह है उन्होंने ये मध्य प्रदेश के पहले माउंटेनियर हैं जिन्होंने माउंट एवरेस्ट को फतेह किया है। uh, हाँ, अब ये बहुत इंटरेस्टिंग है, पैंगोंग लेक की अगर हम बात कर रहे हैं तो उस वो दुनिया की हाईएस्ट सॉल्ट वाटर लेक है। सॉल्ट वाटर मतलब नमकीन पानी, ठीक है, uh, तो वो दुनिया की हाईएस्ट हाइट वाइज जो है सबसे ऊपर आपको ये सॉल्ट वाटर लेक मिलती है। इसका जो वन थर्ड हिस्सा है इस लेक का वो भारत में है, बाकी जो है वो आपका चाइनीज ऑक्यूपाइड एरिया में आता है और lie in India and other two third parts in China, and it is known to change colours appearing blue, green and red at different times. ये इंटरेस्टिंग है इसका कि ये इसका रंग जो है बदलता है अपने आप में। ये क्वेश्चन देखो कई बार पेपर में क्वेश्चन कैसे पूछा जाता है, कंसीडर द फॉलोइंग स्टेटमेंट, ये लेक का रंग बदलता है, ये हाईएस्ट सॉल्ट वाटर लेक है, बताइए किस लेक की बात हो रही है, ठीक है, इस तरीके से क्वेश्चन तो फीचर दे देगा, लेक पूछ लेगा। चलो तो ये हमारा एक और सेकंड पार्ट यहां पर खत्म हो गया है। अब हम चलते हैं International News में। चलिए International News में पहली न्यूज है मलेशिया में नए जो राजा आए हैं सुल्तान इब्राहिम, देखिए मलेशिया में ना एक बड़ा इंटरेस्टिंग कह लीजिए मेथड है वहां पर राजा को चुनने का। वहां पर नौ रॉयल फैमिलीज हैं, ठीक है, नौ रॉयल फैमिलीज हैं और इन नौ रॉयल फैमिलीज में जो राजा है वो रोटेशनल बेसिस पे चलता है। हर फैमिली को टेन्योर मिलता है पांच साल का, फिर अगली फैमिली को, जैसे मान लो नौ फैमिलीज हैं तो one two three four till nine, तो पहले को पांच साल, फिर सेकंड को, फिर थर्ड, फिर इस तरीके से रोटेशनल बेसिस पे जो राजा की गद्दी है वो रोटेट होती है। तो यहां पर जो है इनको मिला है मौका सुल्तान इब्राहिम, उनकी पैंसठ वर्ष उम्र है और सदर्न स्टेट ऑफ जौहर, ठीक है, ये वहां पे मतलब कह लीजिए नौ में से एक रॉयल फैमिली है, उनको पांच साल का टेन्योर मिला है सुल्तान इब्राहिम मलेशिया में। नेक्स्ट है Feleti Teo named Tuvalu's new prime minister. Tuvalu दुनिया का one of the smallest country Pacific Ocean, प्रशांत महासागर में। अगर आप ऑस्ट्रेलिया के ईस्ट में देखेंगे तो एक छोटा सा आपको देश मिलेगा तुवालू। तुवालू के बारे में अगर आप बात करें तो बहुत छोटा देश है, मतलब लिटरली उसका अगर आप वीडियोस को देखोगे इंटरनेट पे तो उसका जो एक्सटेंट है, मतलब उसका जो विड्थ है 200 मीटर, लंबाई लगभग 12 किलोमीटर, टोटल 12-13 हजार पॉपुलेशन है, ठीक है। तो यहां पर जो है नए जो है प्रधानमंत्री जो है चुने गए हैं, ठीक है, फेलिती थियो, ठीक है, one of the least visited country है दुनिया का तुवालू, ठीक है। चलो, सो पैसिफिक ओशन में ये रहा आपका, ठीक है। तो यहां पर ये सोलोमन आइलैंड्स भी इंपॉर्टेंट है। सोलोमन आइलैंड्स काफी ज्यादा चर्चा में था, स्पेशली यूएस और चाइना की राइवलरी को लेकर, ठीक है। तो ये आपका इंपॉर्टेंट है यहां पर। अच्छा, ये बहुत इंपॉर्टेंट है, इसमें तीन ग्रुप ऑफ आइलैंड्स हैं प्रशांत महासागर में, मेलेनीशिया, माइक्रोनेशिया, पॉलिनेशिया, ठीक है। मेलेनीशिया, माइक्रोनेशिया, पॉलिनेशिया का मतलब होता है आइलैंड्स बेसिकली। अच्छा, अब यहां पर टुवालू पॉलिनेशिया में आता है। अब मेरे को आप ये बताएंगे इस आइलैंड्स में सबसे बड़ा जो कह लीजिए काफी बड़ा आइलैंड या एक बहुत फेमस कंट्री है न्यूजीलैंड, ठीक है, आप सब लोग उसको जानते हैं न्यूजीलैंड। अब मेरे को ये बताइएगा कमेंट सेक्शन बॉक्स में न्यूजीलैंड किस में आता है, ऑप्शन आपकी क्या है, ठीक है, ऑप्शन है, तीन ऑप्शन है, मेलेनीशिया, माइक्रोनेशिया, पॉलिनेशिया, ठीक है। मैप को आप देखेंगे और मेरे को कमेंट सेक्शन बॉक्स में बताएंगे। मैं जो आपको छोटे छोटे टास्क दे रहा हूं प्लीज इसको करिएगा, ये इंपॉर्टेंट है, ठीक है, इट इज इंपॉर्टेंट कि आप इसको समझें, याद करें, देखें, ठीक है, इट्स लाइक अ होमवर्क। चलो नेक्स्ट आपका Hungary parliament elects Tamas Sulyok as a new president. यहां पर नए राष्ट्रपति जो है चुने गए हैं तामास सुलियोक। हंगरी, हंगरी की कैपिटल कौन सी थी? बुदापेस्ट, बूढ़े हंगरी हैं, ठीक है। यहां पर तामस इनको नया राष्ट्रपति चुना गया है। So after the resignation of Katalin Novak. Hungary की कैपिटल बुदापेस्ट, ठीक है, लैंडलॉक्ड कंट्री है यूरोप में। यूरोप के सेंटर में अगर आप देखेंगे ये आपको हंगरी यहाँ पर देश मिलता है। एक बहुत फेमस नदी है यहाँ पर, डेन्यूब नदी, ठीक है। यूरोप में ना यूरोप की सबसे बड़ी नदी कौन सी है? वोल्गा। और बाकी नदियां हैं डी से शुरू होती हैं सारी, डी से डॉन, डी से डेन्यूब, डी से नीपर, डी कांस्टेंट है, नीस्टर डी अगेन कांस्टेंट है, तो डी से शुरू होने वाली बहुत सारी नदियां हैं। ओके, नेक्स्ट है मरियम नवाज बन गई है पहली महिला मुख्यमंत्री पंजाब प्रांत की, पाकिस्तान के पंजाब प्रांत की, ठीक है। ये नवाज शरीफ जो कि तीन बार पाकिस्तान के प्रधानमंत्री रहे हैं, उनकी बेटी हैं, और शाहबाज शरीफ जो कि प्रेजेंट प्राइम मिनिस्टर हैं, अभी इनकम्बेंट प्राइम मिनिस्टर हैं, उनकी भतीजी हैं, या कह लीजिए शहबाज शरीफ नवाज शरीफ के छोटे भाई हैं। तो देश की सत्ता जो है लगभग लगभग हाथों में है। और ये जो है पहली बार पहली बार कोई महिला जो है पंजाब प्रांत की, पाकिस्तान पंजाब प्रांत की जो है मुख्यमंत्री बनी है। नेक्स्ट है आपका former prime minister Alexander Stubb wins the Finland presidential election. पूर्व प्रधानमंत्री जो है अलेक्जेंडर स्टब वो बन गए हैं राष्ट्रपति। फिनलैंड काफी ज्यादा चर्चा में था, क्यों? क्योंकि फिनलैंड रिसेंटली बना है नाटो का मेंबर। नाटो क्या है? नॉर्थ अटलांटिक ट्रीटी ऑर्गेनाइजेशन, जिसका हेडक्वार्टर कहां पर है? ब्रसेल्स बेल्जियम में है। और नाटो जो है एक सिक्योरिटी ग्रुपिंग है बत्तीस देशों की, ठीक है। पहले तीस देश थे, फिर फिनलैंड ऐड हुआ, अब रिसेंटली स्वीडन ऐड हुआ, बहुत इंपॉर्टेंट। फिनलैंड की बात करें तो फिनलैंड की कैपिटल है हेलेंस्की, ठीक है, हेलेंस्की यहां पर इसकी कैपिटल है। और यहां पर अगर हम बात करें तो इसका करेंसी यूरो है, पीएम पेट्री ऑर्पो, ठीक है। तो पूर्व प्रधानमंत्री अलेक्जेंडर स्टब अब बन गए हैं राष्ट्रपति वहां के। नेक्स्ट है कजाकिस्तान ने अपॉइंट किया है ओल्जास बेक्तेनोव को नया प्राइम मिनिस्टर। सबसे पहले तो कजाकिस्तान कहां पर है? कजाकिस्तान को सेंट्रल एशिया, ठीक है, मध्य एशिया में अगर आप देखेंगे तो पांच स्थान हैं, ठीक है, कजाकिस्तान, किर्गिस्तान, तुर्कमेनिस्तान, किर्गिस्तान, ठीक है, और तुर्कमेनिस्तान, ठीक है। मैंने कोई मिस तो नहीं किया, प्लीज मेरे को बता देना। ओके, तो यहां पर इसकी कैपिटल है कजाकिस्तान की अस्ताना, ठीक है, अस्ताना। अब नाम चेंज हो गया, पर ध्यान रखना अब नाम चेंज हो गया है। कजाकिस्तान के ही पूर्व राष्ट्रपति को याद करते हुए इस सिटी का नाम बदल दिया गया है, इसका नाम रख दिया गया है नूर सुल्तान, ठीक है। जो राष्ट्रपति थे उनका नाम था नूर सुल्तान नजरबेव, तो उन्हीं के नाम से एक जो कैपिटल सिटी है इसका नाम बदल दिया गया है। और प्रेसिडेंट जो है कैसेन जोमाट टोकायेव और करेंसी है कजाकिस्तानी टेंग। और अगर हम मैं कजाकिस्तान की बात करूं तो कजाकिस्तान, हाँ, उज्बेकिस्तान, किर्गिस्तान, तुर्कमेनिस्तान, कजाकिस्तान। कजाकिस्तान की बात करें तो सबसे खास Kazakhstan, sorry I am really sorry, Kazakhstan की बात कर रहा था मैं, कंफ्यूज हो रहा हूं। कजाकिस्तान, कजाकिस्तान की बात कर रहे हैं। कजाकिस्तान में सबसे खास बात क्या है कि यहां पर क्रूड ऑयल बहुत मिलता है, ठीक है, गैस के भंडार है। क्रूड ऑयल मतलब कच्चा तेल, गैस, इसके बहुत भंडार हैं। मिनरल रिसोर्सेज, खनिज पदार्थ आपको मिलते हैं। और ये एक लैंडलॉक्ड कंट्री है, दुनिया का सबसे बड़ा लैंडलॉक्ड कंट्री है। चौवालीस परसेंट डेजर्ट है, ठीक है, डेजर्ट है यहाँ पर, ठीक है, 44% डेजर्ट, सेमी डेजर्ट 14%, तो लगभग 58% देश तो डेजर्ट और सेमी डेजर्ट्स ही हैं। अब यहाँ पर एक बहुत खास ये है कि the country is on the first position in the world in terms of explored reserves of zinc, ठीक है, जिंक के सबसे ज्यादा रिजर्व्स आपको यहां पर मिलते हैं, ठीक है, तो ये आपका और leading producer, world's leading producer of aluminium है। जैसे मैंने आपको बोला कि खनिज पदार्थ बहुत हैं इस पर्टिकुलर देश में। चलिए नेक्स्ट है आपका एल एल सेल्वाडोर के राष्ट्रपति नयब बुकेले दोबारा चुने गए हैं, ठीक है, ये कोई मॉडल की तस्वीर नहीं है, ये वहां के राष्ट्रपति हैं, ठीक है। तो ये जो है एल सेल्वाडोर, एल सेल्वाडोर कहां पर है? सेंट्रल अमेरिका, ठीक है। सेंट्रल अमेरिका का अगर आप मैप देखेंगे, मैक्सिको के साउथ में आएंगे तो यहां पर एक एल सेल्वाडोर, इसकी कैपिटल है San Salvador, El Salvador, San Salvador, ठीक है, याद रहेगा। अच्छा, ये एकमात्र ऐसा देश है सेंट्रल अमेरिका का जो कैरेबियन सी के साथ उसकी बाउंड्री नहीं है, वो पूरा का पूरा किस तरफ है? पैसिफिक ओशन की तरफ है, प्रशांत महासागर की तरफ है, ठीक है। तो यहां पर आप देख सकते हैं एल सेल्वाडोर। अच्छा, एल सेल्वाडोर के बारे में इनकी लैंग्वेज स्पेनिश है, क्योंकि ये स्पेनिश कॉलोनी रही है। जैसे हम ब्रिटिश कॉलोनी रहे हैं तो हम अंग्रेजी जानते हैं, बोलते हैं, वैसे ही ये स्पेनिश कॉलोनी रही है, तो स्पेनिश यहाँ की लैंग्वेज है। Only country in the Central America does not have the coast on the Caribbean Sea. अच्छा, इस एल सल्वाडोर के बारे में एक और इंपॉर्टेंट फैक्ट है। देखो, जब भी हम फैक्ट्स पढ़ते हैं ना, I know बहुत सारे बच्चों को लग रहा होगा कि इतने सारे फैक्ट्स हैं, कैसे याद होंगे। आ, ये ये फैक्ट्स के बारे में आपको ये समझना है कि जब आप एक चीज, एक कंट्री के बारे में पढ़ते हैं तो उसके बारे में तीन चार पांच फैक्ट्स जो हैं वो एक साथ क्लब कर लीजिए। वही मैं कोशिश कर रहा हूं। आइडिया है के उन सारी चीजें आपको इंटरेस्टिंग लगे और याद हो जाए, पेपर में रिकॉल वैल्यू बढ़े, कहीं ना कहीं आप जब पेपर में बैठे हो, ऑप्शन हो, तो आपको याद आए कि हाँ जी हमने ये पढ़ा था कहीं ना कहीं, ठीक है। चलो, यहां पर बिटकॉइन क्रिप्टो करेंसी के बारे में आपने सुना होगा। बिटकॉइन को इन्होंने लीगल टेंडर दिया था, ठीक है, मतलब एक एक लीगल मान्यता दी थी, सरकार के द्वारा मान्यता दी गई थी, ठीक है। चलिए नेक्स्ट चलते हैं। येमेन ने अपॉइंट किया है एफएम अहमद अवाद बिन मुबारक को नया प्रधानमंत्री, ठीक है। तो यहां पर येमेन के बारे में अगर हम पहले तो देख लेते हैं, येमेन एक आपका सेंट्रल सॉरी वेस्ट एशिया में आपका एक देश है। और येमेन के बारे में एक और इंटरेस्टिंग फैक्ट है, एक आपने सुना होगा गल्फ कॉपरेशन काउंसिल। तो गल्फ कॉपरेशन काउंसिल में येमेन को छोड़ के बाकी सारे मेंबर्स हैं गल्फ देशों में से, ठीक है, Saudi Arabia, UAE, Qatar, Bahrain, Oman, ठीक है, येमेन नहीं है। येमेन में बहुत सालों से गृह युद्ध चल रहा है, सिविल वॉर चल रही है। इसकी कैपिटल है सना, और यहां पर लाल सागर, रेड सी, ठीक है, यहां पर एक बब अल मंदाब स्ट्रेट है, ठीक है, और यहां पर आपको रेड सी मिलता है, ठीक है। और यहां पर आपको ये समझना है हूती रेबल्स, ठीक है, सो रिसेंटली हूती रेबल्स जो हैं वो अटैक कर रहे हैं, जो भी शिप्स हैं यूएस के, यूके के, इजराइल के शिप्स हैं, उन पर अटैक कर रहे हैं, और इसीलिए येमेन जो है काफी ज्यादा चर्चा में है। अब इन्होंने अहमद अहमद अवाद बिन मुबारक को अपना नया प्रधानमंत्री जो है अपॉइंट किया। <clears throat> Sorry, hidden hydrothermal system beneath lake Rotorua, यहां पर जो है एक हाइड्रोथर्मल लेक है। हाइड्रोथर्मल, दो चीजें ध्यान रखना है पर, हाइड्रो, हाइड्रो पानी, थर्मल हीट, ठीक है, थर्मल माने हीट। तो ये लेक बड़ी इंटरेस्टिंग लेक है, इंटरेस्ट, पानी के नीचे जो है बहुत ज्यादा हीट सोर्स है, ठीक है, पर पानी ऊपर सरफेस पे आपको ठंडा मिलता है, ठीक है, ज्यादा गर्म पानी नहीं मिलता है, ठीक है, ये बड़ा इंटरेस्टिंग है, 14 डिग्री सेल्सियस, ठीक है, तो आपको ऊपर पानी गर्म नहीं मिलता बट नीचे पानी उसका सोर्स है। सो सीधा सीधा एक क्वेश्चन बन जाएगा, लेक रोतोरा कौन से देश में है? That is in the New Zealand. So renowned for its geothermal marvel such as bubbling mud pools, shooting geysers and natural hot springs. So but despite the intense activity, यहां पर जैसे मैंने आपको बताया सरफेस पे टेम्परेचर जो है नॉर्मल है, ठीक है, इंटरेस्टिंग। uh, चलिए आगे चलते हैं। फ्रांस जो है पहला ईयू, यूरोपियन यूनियन का देश हो गया जिन्होंने पेपरलेस वीजा इशू करना शुरू किया है 1 जनवरी 2024 से। आइडिया क्या है? पेरिस ओलंपिक्स में ज्यादा से ज्यादा लोगों को इनवाइट कर सकें, टूरिज्म बढ़े, ज्यादा से ज्यादा लोग सुगम तरीके से आसानी से फ्रांस विजिट कर सकें, दैट इज द आइडिया। तो ये जो है इशू किया जा रहा है। Schengen visas becoming the first country to hand out these visas in the European Union. Okay, next है आपका यूएई ने ग्रांट किया है golden visa to super 30 founder Anand Kumar. तो यहां पर यूनाइटेड अरब अमीरात, ठीक है, यूनाइटेड अरब अमीरात ने रिसेंटली एक ना प्रोग्राम शुरू किया था गोल्डन वीजा का। अब ये क्या होता है golden visa? Basically golden visa का कंसेप्ट ये है कि जो इंपॉर्टेंट पर्सनैलिटीज हैं उनको वो वीजा दे रहे हैं कि आप आइए हमारे देश में रुकिए, हमारे देश में काम कीजिए, ताकि जो दुनिया भर के इंपॉर्टेंट लोग हैं वो यूएई विजिट करें, उससे उनका टूरिज्म बढ़े, उन, उनसे उनका बिजनेस, ट्रेड, ये सारी चीजें बढ़े, ठीक है। सो इंट्रोड्यूस्ड इन 2019, 2019 में शुरू किया गया था। लॉन्ग टर्म रेजिडेंस, आप लंबे समय तक जाकर वहां पर रह सकते हैं। That allows foreign residents expatriates to live, work and study in the UAE, ठीक है, फॉर 5 टू 10 इयर्स, 5 से 10 साल तक आप वहां पर रह सकते हैं, uh, काम कर सकते हैं, ठीक है। Idea is that investors, individuals in the field of science, knowledge, culture, art have granted the golden visa. इससे पहले संजय दत्त, शाहरुख खान, इनको ये दिया गया था। अब सुपर 30 के बहुत फेमस सुपर 30 आपने मूवी भी होपफुली देखी होगी, तो उसके जो फाउंडर हैं उनको जो है ये गोल्डन वीजा दिया गया है, ठीक है, आनंद कुमार जी, और पटना में, ठीक है, इनको गोल्डन वीजा दिया गया।
इससे पहले 2023 में इनको पद्मश्री भी मिला है, this is also very important, ठीक है, पद्मश्री अवार्ड भी मिला है। थर्टींथ डब्ल्यूटीओ मिनिस्टीरियल कॉन्फ्रेंस हुई आपकी यहां पर अबू धाबी यूएई में। देखो डब्ल्यूटीओ क्या है, वर्ल्ड ट्रेड ऑर्गेनाइजेशन, ठीक है, वर्ल्ड ट्रेड ऑर्गेनाइजेशन जो जिसका गठन हुआ था उन्नीस सौ पचानवे में, और मकसद क्या है, दुनिया भर में व्यापार को बढ़ावा दिया जाए। इससे पहले गैट हुआ करता था, जी ए डबल टी, ठीक है, गैट। गैट का फुल फॉर्म क्या है, general agreement on trades and tariffs, ठीक है, general agreement on trades and tariff. और ये आपका फरवरी में <clears throat> हाईएस्ट डिसीजन मेकिंग बॉडी है डब्ल्यूटीओ मिनिस्ट्रियल कॉन्फ्रेंस, ठीक है। इसमें कॉमोरोस और तिमोर लेस्ते ने ज्वाइन किया है डब्ल्यूटीओ को। अच्छा, एक इंटरेस्टिंग और क्वेश्चन पूछता हूं, ठीक है, दिल्ली किसकी कैपिटल है? ठीक है, दिल्ली सबको पता है आपको कि हाँ जी इंडिया की कैपिटल है, खासकर न्यू दिल्ली अगर हम बात करें। अच्छा, मैं अगर आपको ये पूछूं कि इंडिया को छोड़कर दिल्ली किसकी कैपिटल है, आप कहोगे मतलब कैसी बातें कर रहे हो, ठीक है, इंडिया दिल्ली भारत की कैपिटल है, सबको पता है, और किस देश की कैपिटल हो सकती है? चलो अब ये आपको एक इंटरेस्टिंग फैक्ट पता लगेगा। दिल्ली जो है, पहले डब्ल्यूटीओ के बारे में देख लेते हैं, पहले सोचो थोड़ा दो तीन सेकंड अपने दिमाग में लगाओ। 1995 में जिनीवा स्विट्जरलैंड, और इंडिया जो है डब्ल्यूटीओ का मेंबर बना 1995 में, ठीक है जी। तो और इससे पहले मैं जैसे मैंने आपको बताया गैट था। हाँ, अब आपका क्वेश्चन आता है दिल्ली किसकी कैपिटल है? दिल्ली कैपिटल है जी, ये देखिए तैमोर लिस्ता, ठीक है, कंट्री है आपका ईस्ट तैमोर, ठीक है, ईस्ट तैमोर ऑस्ट्रेलिया के, ऑस्ट्रेलिया का अगर आप मैप देखेंगे, ऑस्ट्रेलिया के मैप में नॉर्थ में देखिए, ठीक है, एटलस खोलिए, एटलस खोल के ऑस्ट्रेलिया के नॉर्थ में देखिए एक बड़ा सा आइलैंड है, उसके दो हिस्से हैं, एक हिस्सा जो है अलग एक देश है जिसका नाम है तैमूर लिस्ते, या सिंपली कहें तो ईस्ट तैमूर। इसकी कैपिटल का नाम है दिल्ली, ठीक है जी। सो अगली बार किसी से भी क्वेश्चन पूछेगा तो उसे पूछेगा कि भाई बताओ दिल्ली की, दिल्ली किसकी कैपिटल है, भारत को छोड़कर किसकी कैपिटल है, ठीक है। सो दिल्ली मतलब ये अलग दिल्ली है, हमारा वाला दिल्ली नहीं है, ठीक है। So country in South East Asia. Union of Comoros, country in Africa, capital है मोरोनी, ठीक है, कैपिटल है मोरोनी। तो ये कहां पर देश है आपका? uh, ये है आपका अफ्रीका कॉन्टिनेंट में, छोटा सा एक आइलैंड नेशन है, ठीक है, छोटा सा एक आइलैंड नेशन है। नेक्स्ट है सेवेंथ इंडियन ओशन कॉन्फ्रेंस 2024, ये हुई है आपकी ऑस्ट्रेलिया में, ठीक है, पर्थ ऑस्ट्रेलिया में, ठीक है, Perth Australia, ninth to tenth Feb 2024। इसका थीम है towards a stable and sustainable Indian Ocean. Doctor S Jaishankar जो हमारे विदेश मंत्री हैं, उन्होंने इसमें पार्टिसिपेट किया, अपनी जानकारी दी, और जो सबसे इंपॉर्टेंट पार्ट था कि इंडियन ओशन को कैसे सेफ एंड सिक्योर रखा जाए, ठीक है, that was the idea. So government of Australia के द्वारा ये ऑर्गेनाइज किया गया था। Apart from that S Rajaratnam school of international study Singapore and Perth US Asia centre in Australia. तो ये कुछ ऑर्गेनाइजेशंस हैं जिन्होंने मिलकर इसको ऑर्गेनाइज किया, ठीक है जी।
सो, 22 कंट्रीज सीनियर ऑफिशियल्स यहाँ पर पार्टिसिपेट किए, ठीक है, senior officials from 16 countries, 6 multilateral organisations. और अगेन जैसे मैंने आपको बताया कि भारत सरकार का एक प्रोग्राम है Sagar, security and growth for all in the region, ठीक है, security and growth for all the region, Sagar programme है। इंडियन ओशन में किस तरीके से इंडियन नेवी की प्रेजेंस है और इंडियन नेवी बाकी जो छोटे-छोटे देश हैं उनको मदद करे और इंडियन ओशन को सेफ एंड सिक्योर रखे, ठीक है जी। चलिए नेक्स्ट है आपका वर्ल्ड गवर्नमेंट समिट 2024, इंडिया तुर्की, तुर्की, ठीक है, तुर्की नहीं है आजकल, तुर्की हो गया नाम, बदल दिया उन्होंने अपना, ठीक है। Qatar have declared the guest of honour at 2024 world government summit. अब ये वर्ल्ड गवर्नमेंट समिट का मतलब क्या है, ये किस तरीके से दुनिया की uh, जो अलग-अलग सरकारें हैं वो अपना प्रशासन चलाएं, व्यवस्था चलाएं और किस तरीके से जो गवर्नमेंट सर्विसेज हैं वो लोगों तक आसानी से पहुंच सके, दैट वो सारी चीजें यहाँ पर डिस्कस की गई। uh, ये कहां पर हुआ, दुबई में हुआ। थीम था shaping future governments, future governments किस तरीके से होनी चाहिए, इनोवेटिव सॉल्यूशंस क्या हो सकते हैं, क्या-क्या हम इनोवेट इनोवेशन ला सकते हैं, जैसे कि आप कह सकते हैं टेक्नोलॉजी है, आजकल हम बहुत सारी सर्विसेज ऑनलाइन हो गई हैं, इसी तरीके से और क्या-क्या चीजें हो सकती हैं कि लोगों तक गवर्नमेंट सर्विसेज आसानी से पहुंचे। Prime minister Modi in UAE, ये काफी ज्यादा चर्चा में था। इसमें तीन चार चीजें हैं, चलो डिस्कस करते हैं, क्योंकि इस इवेंट को लेकर मीडिया ने बहुत कवर किया और काफी ज्यादा चर्चा हुई इस विजिट की, ठीक है। तो सबसे पहले यहां पर जो है बायलेटरल मीटिंग की गई राष्ट्रपति यूएई के साथ भारत के प्रधानमंत्री के द्वारा। एक जो है वहां पर बहुत इंपॉर्टेंट डिसीजन लिया गया, UPI RuPay card, UPI unified payment interface, जो आप लाइक यूपीआई ट्रांजैक्शंस करते हैं, ठीक है, ऑनलाइन ट्रांजैक्शन करते हैं ई वॉलेट्स के थ्रू अलग अलग। सो जयवान इन अबू धाबी, ठीक है, तो हमने यहां पर यूपीआई को इंटीग्रेट कर दिया है वहां उनके साथ, ठीक है, तो बहुत इंटरेस्टिंग। और नेक्स्ट जो पॉइंट है यहां पर, भारत के प्रधानमंत्री ने जो वर्ल्ड गवर्नमेंट समिट है उसमें भी पार्टिसिपेट किया। और इसके अलावा अगर हम बात करें तो भारत के प्रधानमंत्री ruler of Dubai Sheikh Mohammed bin Rashid के साथ भी मिले, उपराष्ट्रपति सॉरी, एंड बैप्स मंदिर, जी हां, यूएई का सबसे बड़ा हिंदू मंदिर इनॉग्रेट किया गया भारत के प्रधानमंत्री के द्वारा, काफी ज्यादा चर्चा में था ये। एंड अहलान मोदी एक इवेंट भी वहां पर ऑर्गेनाइज किया गया। So inaugurate first Hindu temple in in the UAE. इसका पूरा नाम है बोकोन सनवा, सनवासी अक्षर पुरुषोत्तम स्वामी नारायण संस्था मंदिर, और ये जो है ओपन कर दिया गया है लोगों के लिए 1 मार्च से वहां पर, और काफी ज्यादा चर्चा थी इस, अगर मंदिर की बात करें, इस मंदिर का जो आर्किटेक्चर है वो नागर स्टाइल का आर्किटेक्चर है। नागर स्टाइल आपका नॉर्थ इंडियन टेम्पल आर्किटेक्चर, देखो याद रखना, एन से नॉर्थ, एन से नागर, ठीक है, तो नॉर्थ इंडियन स्टाइल का ये टेम्पल आर्किटेक्चर है। साउथ में आपको द्रविडियन स्टाइल मिलता है और सेंट्रल इंडिया में आपको वेसार स्टाइल मिलता है, जो कि द्रविडियन और नागर स्टाइल का फ्यूजन है, ठीक है।
ये टेंपल कैसे बनाया गया है? नागर स्टाइल से बनाया गया है, ठीक है। और इसमें सात जो है शिखर दिखाए गए हैं, सात शिखर दिखाए गए हैं जो कि सात अमीरात को शो करते हैं यूएई के, ठीक है, सात अमीरात को शो करते हैं। और इसमें जो वर्ड हार्मनी है वो लिखा गया है तीस अलग अलग भाषाओं में, ठीक है, तीस अलग अलग भाषाओं में इसमें हार्मनी जो है शब्द को लिखा गया है, ठीक है। सो नो फेरस मटेरियल, इसमें कोई भी ऐसा लाइक आयरन का मटेरियल यूज नहीं किया गया है ताकि इसमें कोई जंग लगने का सिस्टम यहां पर ना हो। इसके अलावा सीबीएसई ने अपना ऑफिस खोला है दुबई में, ठीक है, इसके बारे में जो है बताया गया, ठीक है। नेक्स्ट है यूपीआई रूपे कार्ड जयवान, जो अभी हमने डिस्कस किया था। इसमें दो चीजों को इंटीग्रेट किया गया है। अगर आप देखेंगे, Jaiwan card is based on India's digital RuPay card, credit and debit card, और यहां पर इंटरलिंकिंग की गई है यूपीआई की और आनी की, ठीक है। आनी जैसे जैसे इंडिया में यूपीआई है वैसे यूएई में आनी है, तो दोनों को इंटीग्रेट कर दिया गया है। इससे फायदा क्या होगा? इससे फायदा ये होगा कि आप मान लो घूमने गए हैं या वहां के जो लोग हैं, जो भी ट्रेड होगा उसमें आप ये ट्रांजेक्शंस कर सकते हैं, तो इजी हो जाएगा यूएई के लोगों के साथ ट्रांजेक्शंस करना, या वहां के लोग जो है मान लो इंडियंस जो वहां पर जा रहे हैं उनको भारत में पैसे भेजने हैं या आप घूमने गए वहां पर, तो वो सारी ट्रांजेक्शंस जो है आप कर पाएंगे, ठीक है। या फिर वो भारत में आते हैं वो भी यूपीआई के थ्रू ट्रांजेक्शंस कर पाएंगे। चलिए, इसके अलावा foundation stone of Bharat Mart in Jebel Ali Dubai. Jebel Ali कहां पर है? यहां पर आप मैप को देखेंगे तो हाँ दुबई, ये आप देख सकते हैं दुबई है। दुबई के जस्ट साउथ में आप देखेंगे जेबल अली, ठीक है, यहां पर आपको जेबल अली मिलेगा। यहां पर भारत मार्ट, मकसद क्या है? अगेन भारत के ट्रेड को बढ़ावा देना, भारत के जो एमएसएमई प्रोडक्ट्स हैं, micro small and medium enterprises, छोटे लघु उद्योगों के जो प्रोडक्ट्स हैं उनको एक मार्केट मिले, उनकी मार्केटिंग हो, उनको जो है वहां पर हम बेच सकें, ठीक है, और ऑब्वियसली हमारे जो लघु उद्योग चला रहे हैं उनको कुछ इनकम हो सके, ठीक है। That was the idea, potential to play an important role in promoting the exports, निर्यात को बढ़ाया जा सके। नेक्स्ट है UAE Technology Innovation Institute launches Falcon Foundation, ठीक है। फैल्कन फाउंडेशन क्या है? Launch of Falcon Foundation took place at World Government Summit 2024, ठीक है। So Falcon Foundation, so major boost for open source artificial intelligence, UAE has launched the 300 million dollar initiative, ठीक है, 300 मिलियन डॉलर का ये इनिशिएटिव है। अगेन uh, आइडिया क्या है, नाम से आप देख सकते हैं, टेक्नोलॉजी इनोवेशन, ठीक है, technology innovation, open source AI generative models को कैसे बढ़ावा दिया जा सके, ठीक है, that is the idea. UAE Technology Innovation Institute launches Falcon Foundation.
यूएई में एक और इंटरेस्टिंग चीज होने जा रही है आपको इस तरीके से एयर टैक्सीज। जनरली आप कहते हैं कि जी बहुत सारा ट्रैफिक है, मैं एक जगह से दूसरी जगह जाऊंगा, खासकर बड़े शहरों में ये प्रॉब्लम देखने को मिलती है। तो अब ये समस्या जो है खत्म होगी ऐसा कहा जा रहा है। इस तरीके से एयर टैक्सी चलेगी जिसमें एक एक बार में चार लोग बैठ सकते हैं, एक जगह से दूसरी जगह आप आसानी से जा सकते हैं। इसकी मैक्सिमम स्पीड होगी 321 किलोमीटर पर आवर और मैक्सिमम रेंज होगी 161 किलोमीटर, मतलब लगभग 100-120 किलोमीटर के लिए आप अगर जाना चाहते हैं तो आप आराम से इस एयर टैक्सी में बैठ के दूसरी जगह जा सकते हैं, ठीक है। और इसका जो नाम रखा गया है air taxi Joby aviation S four, S four से याद रखना सीटर फोर, चार सीटर है, ठीक है। और इनोवेटिव एयरक्राफ्ट है, comfortably accommodate four passengers along with the pilot, ठीक है, चार पैसेंजर्स को along with the pilot accommodate करेगा। वर्ल्ड की पहली एयर टैक्सी ये कब तक आ जाएगी, ये कहा जा रहा है कि 2026 तक जो है आपको देखने को मिलेगी। जी हाँ, अपने ऑपरेशंस कमेंस कर देगी 2026, तो बहुत ज्यादा दूर नहीं है हम उस चीज से, 2024 तो चल ही रहा है, ठीक है। Saudi Arabia to launch Dream of the Desert, ठीक है, सऊदी अरेबिया लॉन्च करने जा रहा है Dream of the Desert. So it is the first luxury train Dream of the Desert. देखिए सऊदी अरेबिया की बात करें तो एक बहुत ज्यादा डेजर्ट है उसमें। अब ये जो ट्रेन है प्रॉपर डेजर्ट से होकर गुजरेगी। वहां की जो कैपिटल है रियाद, ठीक है जी, रियाद <coughs> कनेक्ट करेगा अल कुरियात से, सॉरी, तो ये 1300 किलोमीटर लंबी ट्रेन होगी और रियाद से अल कुरियात जो है इसको कनेक्ट करेगा, जो कि जॉर्डन के साथ बॉर्डर करता है। मतलब ये सिटी जो है जॉर्डन के साथ बॉर्डर बॉर्डर पे है। जॉर्डन का बॉर्डर लगता है इजराइल पैलेस्टीन के साथ, ठीक है। जॉर्डन, डेड सी आपने सुना होगा, सॉल्ट, बहुत ज्यादा सॉल्टी एक लेक है डेड सी, ठीक है। चलो, the route will pass through the long stretches of scenic deserts, तो डेजर्ट्स में होकर गुजरेगा, तो लोगों को जिनको डेजर्ट्स देखने हैं उनको देख सकेंगे। यूनेस्को वर्ल्ड हेरिटेज साइट्स भी जो है uh, से भी होकर ये गुजरेगा, ठीक है। नेक्स्ट आपका माल्टा बन गया है 119वां देश to join International Solar Alliance. Malta एक देश है आपका यूरोप में। माल्टा की अगर हम बात करें तो यहां पर आपको मिलता है इंटरनेशनल सोलर अलायंस, जिसका हेडक्वार्टर गुरुग्राम में है, गुड़गांव इंडिया में। ये एक इनिशिएटिव लिया गया था भारत और फ्रांस के द्वारा, जो ट्रॉपिकल कंट्रीज हैं, ठीक है, जो कर्क रेखा और मकर रेखा के बीच में आती हैं। खैर बाद में हमने बाकी देशों को भी अलाउ किया। ट्रॉपिक ऑफ कैंसर और ट्रॉपिक ऑफ कैप्रिकन के बीच में आती हैं। दैट इज द नेशन जिनमें सोलर पोटेंशियल काफी ज्यादा है। अब माल्टा जो है 119वां देश बन गया है इसको ज्वाइन करने वाला। इसका हेडक्वार्टर भारत में है, गुरुग्राम में, बहुत इंपॉर्टेंट, ठीक है जी। चलिए, तो माल्टा एक आइलैंड कंट्री है मेडिटेरेनियन सी में, यूरोप में, ठीक है, सदर्न यूरोप में।
इंटरनेशनल सोलर अलायंस के बारे में मैंने आपको बता दिया। नेक्स्ट आता है वर्ल्ड वॉच, ठीक है जी। वर्ल्ड वॉच फिलीपींस जो है पहला एशियन कंट्री बन गया है जिन्होंने आईएलओ कन्वेंशन को रेटिफाई किया है। आईएलओ क्या है? इंटरनेशनल लेबर ऑर्गेनाइजेशन, जो कि प्रथम विश्व युद्ध के बाद बना था। और इसकी अगर हम बात करें तो पहला कंट्री है एशिया में जिन्होंने, और thirty eighth country in the world, ठीक है, अड़तीसवां देश है जिन्होंने आईएलओ कन्वेंशन साइन की है 190। अब ये क्या है, किससे रिलेटेड है? ये है आपकी violence and harassment in the work world of work, ठीक है, मतलब काम में किसी भी तरीके की वायलेंस ना हो, हरासमेंट ना हो, इसको लेकर जो है सरकार क्या कदम उठाएगी, तो इसको लेकर एक कन्वेंशन जो है हुई थी। इसमें एशिया का पहला देश बन गया है फिलीपींस जिन्होंने इसको रेटिफाई किया है, ठीक है। मतलब अब सरकार जो है उस, इस कन्वेंशन के अकॉर्डिंग अपने देश में अलग अलग रूल्स रेगुलेशन लेकर आएगी ताकि वर्क प्लेस पर किसी भी तरीके का वायलेंस और डिस्क्रिमिनेशन ना हो, ठीक है जी, भेदभाव ना हो। न्यूजीलैंड ने प्लान किया है to revoke world first tobacco ban. देखिए न्यूजीलैंड ने एक बहुत इंटरेस्टिंग स्टेप लिया था लास्ट ईयर, मतलब काफी पहले उन्होंने कहा था कि 1 जनवरी 2009 के बाद जो है उसमें 1 जनवरी 2009 के बाद पैदा होने वाले जो भी बच्चे हैं या कह लीजिए जो युवा हैं, उनको जो है सिगरेट या टोबैको प्रोडक्ट्स नहीं बेचे जाएंगे। अब इन्होंने ये डिसीजन वापस ले लिया है। इन्होंने कहा है कि नहीं, हम ब्लैंकेट बैन नहीं लगाएंगे, हम ये करेंगे कि जो टोबैको प्रोडक्ट्स हैं, ठीक है, तंबाकू प्रोडक्ट्स हैं, उनमें निकोटीन का कंटेंट को हम कम करेंगे, ठीक है, that was the idea. So nicotine के कंटेंट को कम किया जाएगा, आ, ये जो है अब यहां पर स्टेप लिया गया है न्यूजीलैंड के द्वारा। Prime Minister Modi and Prime Minister Pravind Jugnauth of Mauritius, इन्होंने एक बहुत इंपॉर्टेंट स्टेप लिया है, inaugurated the new air strip and jetty at Agalega island in Mauritius. सीधा सीधा क्वेश्चन मैपिंग का, अगेलेगा आइलैंड कहां पर है? देखिए ये इंपॉर्टेंट इसलिए है क्योंकि रिसेंटली मालदीव्स के साथ जो हमारा कह लीजिए टसल रहा वो हम सबने देखा। अब मालदीव्स ने बहुत क्लियरली कह दिया कि हम किसी भी तरीके से भारत इंडियंस की प्रेजेंस वहां नहीं चाहते हैं, तो उसके कह लीजिए ऑल्टरनेटिव में यहां पर अगर आप देखेंगे ये मॉरिशस है, ठीक है, मॉरिशस का एक आइलैंड है अगालेगा आइलैंड, ये बहुत इंपॉर्टेंट है। अगर आप प्राइम मिनिस्टर प्रवीण प्रवीण जगन्नाथ की बात करें, ये भारतीय मूल के ही हैं, ठीक है, भारतीय मूल के ही हैं, और यहां पर अब भारत जो है अपना एक इन्वेस्टमेंट कर रहा है। और यहां पर अगर आप देखें सो डेवलपमेंट प्रोजेक्ट्स में हमने इन्वेस्ट किया है, छह कम्युनिटी डेवलपमेंट प्रोजेक्ट्स में इन्वेस्ट किया है, और कनेक्टिविटी बढ़ेगी इंडिया की मॉरिशस के साथ, और मॉरिशस की बढ़ेगी अगालिगा आइलैंड के साथ, ठीक है, अगालिगा आइलैंड के साथ। और यहां पर हमने इनॉग्रेट किया है एक एयर स्ट्रिप और एक जेटी को, ठीक है। सो, इसमें लगभग जो है more than 200 million projects are being funded by India.
इसके अलावा यूपीआई और रुपे कार्ड सर्विसेज भी रिसेंटली लॉन्च की गई हैं मॉरिशस में। ठीक है जी, चलिए आगे चलते हैं। Oil India Limited to organise India's first global partner road show in Abu Dhabi. ठीक है, तो ऑयल इंडिया लिमिटेड जो कि एक बहुत बड़ी पीएसयू है, पब्लिक सेक्टर अंडरटेकिंग है, अभी एक रोड शो कंडक्ट करने जा रहे हैं। मकसद क्या है? Confluence where energy and opportunity converge. ठीक है, इंडिया की oldest oil and gas exploration and production company है आईओसीएल। कई बार आप sorry Oil India Limited, so IOCL is something different, marks a different uh, significant step as it seeks to achieve ambitious growth and expand in international presence. So 50 leading companies हैं from energy sectors are expected to attend. ठीक है, तो ये मकसद क्या है? Streamline the partner onboarding process. ठीक है, कि बाकी कंपनीज को भी हम ऑनबोर्ड ला सकें और अपने रिलेशनशिप को बेहतर कर सकें जो एक्सप्लोरेशन बिजनेस में है। ठीक है, उनको बता सकें कि हम भारत की कंपनी है और आप हमारे साथ आकर काम कीजिए। अब यहां पर आपके लिए इंपॉर्टेंट ये है कि जो ऑयल इंडिया है वो एक आपका जो है ऑयल इंडिया जो है एक महारत्ना है। ये महारत्ना, नवरत्ना, मिनी रत्ना कैटेगरी वन, मिनी रत्ना कैटेगरी टू। तो महारत्ना क्या है? महारत्ना देखिए एक सिस्टम डेवलप डेवलप किया गया था पीएसयूज के लिए कि जो जितना ज्यादा अच्छा प्रॉफिट लाएगा, अच्छा रेवेन्यू लेकर आएगा, उसको ऑटोनॉमी दी जाएगी। तो तीन साल का प्रॉफिट, तीन साल का रेवेन्यू इसमें देखा जाता है। इसमें कुछ क्राइटेरिया सेट किए गए हैं, उसके अकॉर्डिंगली अलग अलग पीएसयूज को उन कैटेगरीज में डिवाइड किया जाता है। तो ऑयल इंडिया जो है वो किसमें है? महारत्ना है। ठीक है, incorporated on 18 Feb 1959, control of the Ministry of Petroleum and Gas, CMD है डॉक्टर रंजीत रथ। ठीक है जी, uh, तो ये है आपका आज का सेशन। कैसा लगा ये सेशन जरूर बताएगा कमेंट सेक्शन बॉक्स ने, कमेंट सेक्शन बॉक्स में। जिन्होंने अभी तक ये सेशन पूरा देखा है uh, उनसे लाइक ऑब्वियसली गुजारिश है कि बाकी बच्चों तक भी ये शेयर करें और इन इस सेशन के बारे में बाकी बच्चों को भी बताएं। आइडिया here is कि सब ज्यादा से ज्यादा स्टूडेंट्स तक पहुंचा जाए। बहुत बहुत धन्यवाद, थैंक यू सो मच। खुश रहिए, मुस्कुराते रहिए। जय हिंद, वंदे मातरम।